ओवैसी जी को आउटसोर्स कर दिया है।
देखिए, ओवैसी जी जो काम कर रहे हैं ये तो वो लोग बहुत पहले कर चुके हैं। अभी आपने जो बोला ना लैला मजनू, मैं उसी से बात शुरू करता हूँ। हकीकत क्या है कि यहाँ कई मजनू खड़े हो गए हैं। एक है मजनू वो जो मतलब मुस्लिमों की स्थिति लैला की तरह हो गई है। एक मजनू है समाजवादी पार्टी जो क्या कहती है, अरे मेरा कारनामा तो देख, मैंने गोली चलवाई थी। दूसरी कांग्रेस पार्टी, वो क्या कहती है, अरे मैं तेरा आशिक पुराना वो तो देख। और अब एक ये आ गए कहते मेरा खानदानी घराना तो देख। तो समस्या तो ये है कि इन लोगों में आपस में एक कंपटीशन चल रहा है। हम तो कुछ भी नहीं कह रहे हैं, हम तो विकास की बात करते हैं। और आप मोहतरमे मजलिस मुहाफिज इत्तिहादुल मुसलमीन आकर कहते हैं कि साहब सब बिरादरियों का नेता है तो मुस्लिमों का क्यों नहीं होना चाहिए। ये एग्जैक्टली वही है जो सौ साल पहले हुआ था। 1920 में जिन्ना ने यही कहा था कि भाई क्यों तिलक, गोखले, गांधी, नेहरू की कांग्रेस के साथ रहोगे, अब अपने साथ आ जाओ। वो आज कह रहे हैं क्यों मुलायम, मायावती, कांग्रेस, राहुल इनके साथ रहोगे, अपने साथ आ जाओ। तो ये तो आपस में कंपटीशन है, इसका हमसे कोई लेना देना नहीं।
जिन्ना परस्त हैं आप, मुसलमानों की पॉलिटिक्स करते हैं, आप बीजेपी की बी टीम हैं, योगी जी कहते हैं आप समाजवादी पार्टी के एजेंट हैं। जवाब दीजिए सर।
मैं आज सुबह में देखा कि सुप्रीम कोर्ट में यूपी सरकार ने कहा कि उत्तर प्रदेश में जो गंदी हवा आ रही है उसकी वजह पाकिस्तान है। तो अब क्या बोल सकते हैं, वो सरकार ये कह रही है कि पाकिस्तान से पोल्यूशन हो रहा है, तो सीजीआई ने ऑब्जर्व किया कि क्या मैं यहाँ बैठकर पाकिस्तान के इंडस्ट्रीज को बैन करूं। तो ये हम अकेले नहीं है, सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच चुकी हैं कि पाकिस्तान से पोल्यूशन हो रहा है यूपी में, ये आपके यूपी सरकार ने कहा। तो हर चीज़ में जिन्ना नज़र आता है, जिन्ना की ज़रूरत नहीं है, गन्ने की कीमत की ज़रूरत है, जो उस पर बात नहीं करते। अब रहा सवाल कि हमने तो कभी जिन्ना का नाम लिया ही भी नहीं, ना हम ख्वाब में भी सोचते। अगर आप रिकॉर्ड निकाल कर देखेंगे तो जितना नाम जिन्ना का समाजवादी और बीजेपी ने लिया, हम तो नहीं लिए। मगर ये जिन्ना की बात क्यों करते हमको समझ में नहीं आता।
नहीं, अखिलेश यादव ने छेड़ा इस बार।
मैं बिल्कुल सही कह रहा हूँ
नहीं तो, तो वो मुस्लिम्स के एक कॉन्फ्रेंस में थे, ये समझते हैं ना वो कि जिन्ना का नाम लेंगे तो वो हमारी तरफ आएंगे।
ना ना ना, नहीं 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 नहीं, वो उनकी अगर ऐसा उन्होंने सोचकर बोला तो बिल्कुल गलत है।
क्यों पाकिस्तान परस्त समझते हैं, जिन्ना परस्त समझते, समझते हैं नेताओं?
मुसलमान को, भारत के मुसलमान को जिन्ना से क्या करना है? हमने तो रिजेक्ट किया, हम तो इंडियन बाय बर्थ भी हैं और बाय चॉइस भी हैं, तो जिन्ना से हमको क्या करना है?
हम्म
जिन्ना को जो मानने वाले थे वो चले गए पाकिस्तान को, जो भारत की खूबसूरती को मानते थे, डाइवर्सिटी को मानते थे, प्लुरलिज्म को मानते थे। और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने जो दिल्ली के जामा मस्जिद की सीढ़ियों पर खड़े होकर मुसलमानों से कहा था कि तुम हिजरत के मुक़द्दस नाम पर फ़रार की ज़िंदगी मत गुजारो, और तुम्हारी आवाज़ के बगैर इस मुल्क में फैसले अधूरे रहेंगे। उन तारीखी जुमले थे उनके जो सरकार की तरफ से उन्होंने कहा था। तो हमने
आप बस उन्नीस फीसदी पे ही सेंटर्ड रहेंगे। ये अगर कहें हिंदुओं की बात तो गलत है, आप उन्नीस फीसदी और उनका कोई नेता है नहीं है, मैं ही नेता हूं बोले तो ठीक बात है।
नहीं नहीं नहीं, देखिए ऐसा है ना कि सबसे बड़ा बेहतरीन काम जो बाबा ने किया उत्तर प्रदेश में वो ये किया कि बाबा मुख्यमंत्री है ना वो, तो बाबा ने ये काम किया कि मोदी अमित शाह ने सबको हिंदू बना दिया था, तो बाबा ने साढ़े चार साल में ठाकुरवाद ठाकुरवाद इतना किया कि अब उनका डिप्टी चीफ मिनिस्टर बोलता है कि मैं मौर्य हूँ, एक डिप्टी चीफ चीफ मिनिस्टर कहता है मैं ब्राह्मण हूँ, और मोदी जी बाघेल को मिनिस्टर बनाते हैं, अनुप्रिया को कुर्मी का बनाते हैं, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है।
बाबा कौन? हम्म
ये बात बिल्कुल सच है कि रियलिटी है, उत्तर प्रदेश हो या भारत की पॉलिटिक्स की।
पर फर्क क्या है? मैं आ रही हूँ सर आपके पास, फर्क क्या है? ये भी कोई भ्रम नहीं देना चाहते, ये भी किसी मुस्लिम को वहां पर ना टिकट देते हैं ना मंत्री बनाते हैं।
हम तो देते हैं,
मोहसिन रजा को लेकिन बना दिया है इन्होंने।
हाँ बना है ना वो।
पर, पर आप तो आप, आप तो सिंगुलर पॉलिटिक्स करते हैं, आप तो कहते हैं उन्नीस फीसदी का ही मुझे रिप्रेजेंटेशन करना है।
नहीं नहीं नहीं, नहीं इसीलिए हम आ, ये कह रहे हैं कि जो कमज़ोर है उससे इंसाफ होना ना, ताकतवर से इंसाफ की बात नहीं करेंगे आप, जो कमज़ोर है उसको उठाना पड़ेगा। और हकीकत है उत्तर प्रदेश में अगर आप सोशल एजुकेशनल इकोनॉमिक इंडिकेटर्स देखेंगे तो सबसे कम उत्तर प्रदेश के मुसलमानों के हैं। बिल्कुल सच है, ये तो गवर्नमेंट का डेटा कह रहा है, मैं नहीं कह रहा हूँ।
यूपी में ठाकुरवाद का वो चना फेंक रहे हैं कि आप लोग ठाकुरवाद की वजह से
आ, दोनों बातों का जवाब देता हूं। देखिए, जिन्ना का नाम हमने नहीं लिया था, अखिलेश जी ने लिया था। अयोध्या राइजिंग किताब सलमान खुर्शीद जी ने लिखी, हमने नहीं लिखी।
लपका किसने, लपका किसने जिन्ना को?
नहीं नहीं, लपका अब लीजिए, आप ये बात कहेंगे, लपकने की बात नहीं, उछाला किसने पहले ये तो बताइए ना। अब दूसरी बात मैं बताता हूं। इसके अलावा हिंदुत्व में भाषण राहुल गांधी ने दिया, हमने नहीं दिया, और इन्होंने सही कहा, ये नहीं बोलते हैं। कारण क्या है ना, ये तो साक्षात मूर्तिमान स्वरूप है ना, तो इन्हें बोलने की जरूरत नहीं है, ये तो करके दिखाते हैं। इसलिए मैं तो कहूंगा कि समाजवादी पार्टी इनकी भी टीम है, क्योंकि जो ये चाहते हैं, जो इनके दिल में है, वो लोग सिर्फ बोल के रह जाते हैं। हाँ, अब ये बात इन्होंने इन्होंने जात की बात कही तो मैं ये भी कहना चाहता हूं, जात नहीं नहीं, ये ये तो मूर्तिमान स्वरूप है साक्षात, इसमें कोई उन्नीस बीस ही नहीं है।
कैसे इनके, इनके दिल में जिन्ना? सर एक सेकंड, एक सेकंड, इनके दिल में जिन्ना है।
अब दूसरी बात मैं कहता हूं, आपने जात की बात कही, देखिए यही मैं कहना चाहूंगा, एक बहुत अजीब बात है, जब हिंदू समाज की बात आए तो ब्राह्मण, ठाकुर, दलित, यादव, जाट, कुर्मी सब हो जाते हैं। भाई वहां क्यों नहीं होता? आप कभी बताइए कि ये शिया, ये सुन्नी, ये देवबंदी, ये बरेलवी, ये अहले हदीस और ये तुर्क, ये बहना, ये गद्दी, ये घोसी, ये पसमंदा, ये तो नहीं होता है। यही तरीका है कि एक में तो जात दिखाते रहो और बाकी में, जबकि मैं एक और बात कहूंगा पूरे अदब के साथ, विद्वान आदमी है ये, एक मुसलमानों का फिरका बताएं जिसने दूसरे के खिलाफ फतवा ना जारी कर रखा हो कि एंटी इस्लामिक है। और दुनिया भर में, भारत में ही नहीं, दुनिया भर में लड़ाई एक दूसरे के खिलाफ ना लड़ रहे हो, मगर यहां पर सब मुत्तहिद हो जाते हैं और हम लोग भी इसमें आ जाते हैं। हाँ साहब सब एक है। जैसे मैं तो लखनऊ के रहने वाला हूं साहब, बचपन में मैंने हिंदू मुस्लिम दंगे नहीं देखे, शिया सुन्नी दंगे देखे थे, मगर ये चीज कहीं सामने नहीं आती है। इसलिए ये भी एक षड्यंत्र है कि हिंदू समाज को वर्ग, जाति और उसमें विभाजित करके रखिए, और अगर आप जातियों में विभाजित करें तो वो सोशल, वो सोशली एक बड़ा अच्छा काम है।
प्रधानमंत्री का एक डायलॉग आपको याद दिलाऊं, अभी जो नया मंत्रिमंडल विस्तार हुआ, प्रधानमंत्री ने खुद कहा कि हमने दलितों को जगह दी है, देखिए उनका सम्मान हम पार्लियामेंट में कर रहे थे, विपक्ष को स्वीकार नहीं है।
और जैसे ही ना ना नहीं, मैं ये कह रहा हूं, मैं इसी बिंदु पे आ रहा हूं, अरे भाई मैं उसी पे आ रहा हूं, उसी पे आ रहा हूं, अरे मैं उसी पे आ रहा हूं, नहीं नहीं मैं उसी पे आ रहा हूं, मगर मगर जब आप सारी जातियों को साथ में लेके एक यूनिट, एक छत्र के नीचे आ जाए, वो से, वो सांप्रदायिकता है।
अब तो आपने भी वही दाना डालना शुरू कर दिया है सर। अजय मिश्रा टेनी आपके इतनी बड़ी मजबूरी क्यों बन गए हैं सर, बताइए? ब्राह्मण मंत्री बनाया, यही मजबूरी है ना। अब उनको हटाने में डर रहे हैं कि इकलौता बनाया था। क्यों पंडित जी सही नहीं बोल रहे?
नहीं नहीं, देखिए, जहां तक वो विषय कोर्ट में विचाराधीन है तो वो तकनीकी आधार के ऊपर तय होगा, जो भी तय होगा उसके ऊपर हम लोग बात करेंगे। और जहां तक हम लोगों की जात की बात करते हैं तो मैं तो ये कहना चाहूंगा, ये एम वाई कॉम्बिनेशन क्या था ये बताइए। चार जातियों को जूते मारने वाली किसकी वो थी? बिहार में भूरा बाल निकाल रहा हूं, भूरा बाल, चार जातियों का नाम अजगर, चार जातियां खा जाएंगी, खाम के एच ए एम, ये सब जुमले किसके हैं? ये आज से तीस चालीस साल पहले से चला आ रहा है। जातियों में विभाजित करो और उसके बाद अपना उल्लू सीधा करो।
आप हिंदुओं को जातियों में बांटकर फायदा लेना चाहते हैं और मुस्लिम के जातियों की बात नहीं करते।
पहले तो मैं सुधांशु साहब से एक गुजारिश करूंगा कि आप अखिलेश यादव, राहुल गांधी एक जगह बैठ जाइए। अगर आप बोले तो इस होटल में रूम बुक करा देता हूँ, डिसाइड कर लीजिए कि मैं क्या हूँ, आप डिसाइड कर लीजिए। उसके बाद आप, आप तमाम मिलकर एक साइन करके बोलिए ये हम सर्टिफाई कर रहे हैं, ये सर्टिफिकेट मैं अपने घर में बड़ा नहीं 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 नहीं, नहीं, हम, हम कर देंगे ना, हमारे लिए बोल रहे हैं।
पता है उस कमरे में कौन सी कयामत आएगी, ये सब एक साथ बैठेंगे तो।
चलिए, अच्छा दूसरी बात ये है कि आपने मुसलमानों के बारे में सब सही कहा कि इसमें जाते हैं, कास्ट मैं भी मानता हूँ, मगर ये बताइए कि अगर वो कास्ट को आप ले लेंगे तो उसका पॉलिटिकल एम्पावरमेंट क्या है? क्या कोई उसका नेता है? भाई ब्राह्मण समाज का आपने अभी एग्जाम्पल दिया, आपके यूनियन मिनिस्टर हैं, गाड़ी उनकी, बेटा उनका, चार को मारता है, मर मंत्री है, क्यों नहीं हटा रहे? क्योंकि उनके वोट चाहिए। आपने खुद कैबिनेट एक्सपेंशन में किया, प्राइम, प्राइम मिनिस्टर ने खड़े होकर पार्लियामेंट में कहा कि हमने ओबीसी समाज के लोगों को मिनिस्टर बनाया, प्राइम मिनिस्टर खुद करते हैं। तो हम तो वही कह रहे हैं ना कि पॉलिटिकल एम्पावरमेंट मुसलमानों का होना चाहिए। और ये रियलिटी है, मुसलमानों में डाइवर्सिटी है, मुसलमानों में अंसारी है, मुसलमानों में कुरैशी है, मुसलमानों में मुस्लिम गुज्जर भी है, सैफी भी है, बहुत से सैयद हैं, पठान हैं, बहुत सी बरादरियां हैं, मगर एक चीज़ जो उनमें नहीं है वो पॉलिटिकल एम्पावरमेंट नहीं है। और इसी वजह से हम पीछे हो रहे हैं। आपने सही कहा, M Y combination, M Y combination में खाली वाई को फायदा हुआ, और आपके पास, आप तो साढ़े चार साल में मुख्यमंत्री ने सिर्फ ठाकुरवाद किया, इसीलिए बीजेपी परेशान है, दर्द सर का शिकार बीजेपी है कि अब कैसे करें कि हम कैसे ठाकुरवाद के टैग को निकालें। और आपने भी ऐसा जुमला बोल दिया, वो बेचारे नोटिस ही नहीं किया आपने, पंडित जी कह दिया उनको।
पर यह बताइए कि आपका खेल भी तो समझ में आ रहा है सर, मुस्लिम दलित कॉम्बिनेशन आप चाहते हैं, अंबेडकर की पार्टी से वहां पर स-, अ, स-, अ, महाराष्ट्र में आपने गठबंधन किया, वहां से लेकर अब तक आप भी छोटी पार्टी है राजभर साहब के साथ, आप भी तो एक, एक स्ट्रैटेजी से चल रहे हैं ना।
नहीं, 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 जा, नहीं, नहीं, जाहिर है मैडम, आपका शुक्रिया, आपने हम स्ट्रेटेजी की बात की, मगर जहां तक दलित समाज की बात है, अब बताइए थोड़े दिन पहले क्या हुआ, मर्डर हो गया एक परिवार का, दो दो मर्डर हो गए, कितने मर्डर होते हैं यूपी में, दलित समाज पे जुल्म हो रहा है, ये तो बात बिल्कुल सच है। अच्छा, और एक देखिए, जुल्म जब होता है ना, एक गुप्ता साहब मर गए गोरखपुर पुलिस कस्टडी में, तो फौरन मुख्यमंत्री दौड़े, अखिलेश दौड़े, मुख्यमंत्री ने कहा पचास लाख नौकरी, अखिलेश ने इक्कीस लाख का चेक दे दिया। वही एक, आ, उत्तर प्रदेश कासगंज में अल्ताफ मारा गया पुलिस कस्टडी में, कोई पूछता नहीं है। फैसल उन्नाव मारा गया, कोई पूछता नहीं है। तो एट्रॉसिटीज में भी अगर आप डिस्क्रिमिनेशन करेंगे तो फिर ये तो रियलिटी बता रहा हूं मैं आपको, इसमें गलत क्या कह रहा हूं मैं?
अट्रॉसिटीज में भी आप लोग हिंदू मुस्लिम करते हैं।
देखिए, जहां तक एट्रोसिटीज़ की बात है, हम किसी भी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं करते। मैं तो एक सिंपल सी बात कहना चाहूँगा, इनके नज़रिए में हमेशा आता है। पहले तो एक बात क्लियर कर दूं, इन्होंने हमारे मुख्यमंत्री जी के लिए कहा कि भाई वो ठाकुर हैं। मान्यवर, जिसको हिंदू धर्म की परंपरा को पता हो कि जो व्यक्ति संत हो जाता है वह व्यक्ति अपना पूरा परिवार, जात तो छोड़िए, परिवार छोड़ देते, अपना पिंड दान कर दिया जाता है, नाम बदल दिया जाता है। इसीलिए योगी जी अपने शपथ पत्र में अपने पिता का नाम नहीं लिखते, अपने गुरु महंत अवैद्यनाथ का नाम लिखते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ परंपरा है, जात न पूछो साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान, मोल करो तलवार का, धरी रहे दो म्यान। अब मैं दूसरी बात पे आता हूं। देखिए, इनका तो अपना एक चश्मा है, एक नजरिया है, जैसी नजर है वैसा नजरिया है, इसलिए इनको तो यह भी नजर आता है। ये कोई आज की बात थोड़ी है कि मुस्लिमों पे अत्याचार ज्यादा हो रहा है, उनके ऊपर कार्रवाई ज्यादा हो रही है। ये जब पोटा आया था तब भी यही कहा गया था। चलिए, पोटा लाए हम थे, हटाया था कांग्रेस ने। अरे टाडा याद करिए, लाए राजीव गांधी और हटाया गया नरसिम्हा राव के जमाने में। किस लिए? मुस्लिम ज्यादा शिकार हो रहे हैं। ये मुस्लिमों के अंदर जो एक विक्टिम कार्ड खेलने का जो तरीका है, उसने मुस्लिम समाज का बहुत अहित किया। क्यों? अब मैं ये भी बताता हूं। हमारी सरकार आने से पहले उत्तर प्रदेश में पूर्वांचल का इलाका देखिए तो कौन से नाम जाने जाते थे? अतीक अहमद, मुख्तार अंसारी, अबू सलेम, छोटा शकील। अब तो वो नाम नहीं दिखते। और मैं कहता हूं, ये तब से नाम दिखने लगे जब से देश सेकुलर हो गया। जब ये देश सेकुलर नहीं था उन्नीस सौ छिहत्तर से पहले इसी उत्तर प्रदेश में बदायूं का रहने वाला शकील बदायूनी एक भजन लिखता था, लखनऊ का नौशाद अली उसको संगीत देता था और मोहम्मद रफी गाता था। और भजन क्या था? मन तरपत हरि दर्शन को आज मोर तेरे बिन बिगड़े सगरे काज। इसी उत्तर प्रदेश में मजरूह सुल्तानपुरी होते थे, जोश मलिहाबादी होते थे, अकबर इलाहाबादी होते थे, कैफी आजमी होते थे। मगर जब से सेकुलर हो गया, अबू सलेम, छोटा शकील, मुख्तार अंसारी, अतीक अहमद होने लगे। प्रॉब्लम वहां पे है।
और ये वाले नाम आपको बहुत पसंद है, वहां शहाबुद्दीन से लेकर यहाँ पर यूपी में।
नहीं नहीं, इनकी पार्टी में जो सौ एमएलए हैं, क्रिमिनल केसेस उन पर हैं, दूध के धुले हुए हैं।
हंड्रेड एमएलएस के ऊपर क्रिमिनल केसेस हैं, क्या बात कर रहे हैं ये? हंड्रेड एमएलएस के ऊपर क्रिमिनल केसेस हैं, जब नहीं दिखा गया क्या? वो क्या लोकप्रिय नेता हैं और ये तमाम के तमाम बाहुबली हैं? हंड्रेड केसेस क्रिमिनल केसेस हैं, एक से एक केस है उनके ऊपर।
सर, लंदन में पढ़ा हुआ बैरिस्टर आज बाहुबलियों को डिफेंड कर रहा है, पॉलिटिक्स की मजबूरी है क्या?
नहीं डिफेंड नहीं, नहीं, नहीं डिफेंड, देखिए डिफेंड नहीं कर रहा हूं मैं, ये कह रहा हूं कि जब संविधान के तहत अगर आप उनको कन्विक्शन दिला दीजिए, नहीं लड़ेंगे इलेक्शन, नहीं लड़ेंगे इलेक्शन, कौन बोल रहा है? मगर अगर आप ये कह रहे हैं कि आपकी पार्टी में सौ एमएलएज हैं जिन पर क्रिमिनल चार्जेस हैं, अच्छा ये पूछिए उनसे, सतहत्तर केसेस मुजफ्फरनगर राइट्स के विड्रॉ कर लिया आपने, क्यों विड्रॉ करे भाई? और रहा सवाल टाडा का, क्या कन्विक्शन रेट था टाडा का? Not even two two three percent. POTA का क्या कन्विक्शन रेट था? Not even two three percent. आप कानून तो इस्तेमाल कर रहे हैं ना, मगर उसका कन्विक्शन रेट का। अच्छा और एक बात, ये आपका टेनी साहब, आपने घर क्यों नहीं तोड़ाया उनका? बुलडोजर क्यों नहीं लगाया उसको? अगर वही कोई करता है, बाबा बोलते बुलडोजर लगा दूंगा, इनका क्यों नहीं लगाया? क्योंकि वो बड़ी बरादरी के हैं, उनका वोट चाहिए, तो घर को छोड़िए, उनका बेटा तो टहल रहा था, वीडियो निकला तो सुप्रीम कोर्ट ने सो मोटो लेकर उसको भिजा दिया। ये तो ये आप करेंगे तो सब चीज सही है, और कोई हम बोल रहे हैं कि भाई ये आप कर रहे हैं तो कोई गलत नहीं है। अच्छा ये बताइए, गोडसे की तारीफ मैंने की, हेमंत करकरे को बदुआ मैंने दी, आपके पास है ना, किसने किया? और आप सब भूल जाते हैं इन बातों को।
सैया भये कोतवाल सारे केस वापस ले लिए।
आपने अच्छी शब्द बोल दिया, सैया भाई कोतवाल। जानते हैं कहाँ पे हुए थे जाके कोतवाल? अभी जहाँ इन्होंने बात शुरू की वहीं से। आपने तो कहा कि ये तरफदारी कर रहे हैं। मुख्तार अंसारी पे मुकदमा दर्ज हुआ यहाँ, और जहाँ पे कहाँ पे उनको सैया कोतवाल नजर आए? पंजाब में महफूज मुकाम पर जलवा अफरोज थे, या यूं कहूं शुद्ध हिंदी में पंजाब की कांग्रेस सरकार के स्नेहपूर्ण सानिध्य में स्वास्थ्य लाभ कर रहे थे। अब बताइए कौन बी टीम है, कौन ए टीम है? दोनों में गजब की जुगलबंदी है।
अच्छा, ये समझ नहीं आ रहा है, हैदराबाद की बिरयानी, अवध की बिरयानी, कौन सी बिरयानी अच्छी है?
वो अब मैं, अब मैं इस पे आ रहा हूं, अब इस पे भी आ रहा हूं। देखिए ऐसा है कि जो लखीमपुर की घटना हुई वो बहुत दुखद थी, परंतु मैं कहना चाहूंगा कि वहां चार नहीं आठ लोगों की हत्या हुई थी। चार लोगों की कुचल कर हत्या हुई और आठ लोगों को घेर कर पीट पीट कर मार दिया गया। और जब हम संवेदनशीलता से बात करेंगे तो सारी हत्याएं एक समान हैं और सबके ऊपर एक समान कार्रवाई होनी चाहिए। परंतु यहां समस्या क्या है कि उसमें भी देखा जाता है कि ये वाली हत्या के बारे में बोलने में लाभ है, अमुक हत्या के बारे में बोलने में लाभ नहीं है। हमने अगर मुआवजा देने की बात कही तो सबके लिए कही।
हम्म,
मुजफ्फरनगर का जो इन्होंने केस कहा, मुजफ्फरनगर तो बड़ा यूनिक केस था। याद करिए, एक लाइन बोल दूं, अखिलेश जी की सरकार के समय में इन्होंने जितने लोगों पे रासुका लगाई थी, कोर्ट में कोई सस्टेन नहीं कर पाए, वो अलग बात है।
आपको भी सर नाम, नाम पता होगा ठीक है।
इन्होंने कहा हम एक समुदाय के केसेस विड्रॉ करेंगे, हाई कोर्ट से फटकार लगी इसलिए रुक गए। ऐसा कोई सरकार करती है कि कोई सांप्रदायिक दंगा हुआ तो हम एक कम्युनिटी के केसेस विड्रॉ करेंगे? तो उस ढंग का जो आपने कार्य किया था वो और कुछ नहीं था, वो आपके दिल में था, वो कह रहे थे, इसलिए जुगलबंदी इन दोनों में है।
और आरोप जो है दूसरों पे लगाते हैं।
कभी आपका दिल आएगा कि आप उन लोगों के घर जाएं जिनको वहां पर, जिनकी लिंचिंग हुई थी ना सर, उनको दिन दहाड़े उस घटना के बाद वहां पर पीट पीट कर मारा गया था, उन परिवारों का दर्द क्यों नहीं दर्द लगता है ओवैसी जी को? आपको तो नाम भी नहीं याद होगा सर।
अखलाक के घर को कौन गए थे? आप गए थे, मैं गया था, मैं गया था अखलाक घर को।
यही तो मैं कह रही हूं, आप मेरे ही बात को प्रूव कर रहे हैं।
नहीं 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 सुनिए, नहीं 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 सुनिए, नहीं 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 सुनिए, और, और, और एक और एक बात, ये बोल रहे हैं कि और लखीमपुर में इतने लोग मारे गए, सुप्रीम कोर्ट जाकर कहिए बात ये।
आप अखलाक के घर जाएंगे, आप ऐसे नाम गिन कर रखेंगे।
सुप्रीम कोर्ट में तो आपने तो आपको मानना पड़ा कि आप गलती किए।
नहीं, आप मेरे पहले मेरे सवाल का जवाब दीजिए।
आप बोलिए जवाब साहब,
आप अखलाक के घर जाएंगे, आप चार हिंद मुस्लिम नाम यहाँ गिनाएंगे, आप क्यों नहीं उन परिवारों के घर गए? आप इनको आईना दिखाते जिनकी वहां लिंचिंग हुई थी, जिनको हादसे के बाद आप गए थे उनके घर?
किसने कहा नहीं गए थे? बिल्कुल हमारे पार्टी हमारे पार्टी के लोग गए थे, मुझसे नहीं नहीं, नहीं, नहीं गए थे मत बोलिए, बिल्कुल गए थे, पार्टी के लोग गए, मुलाकात किए, हाथरस में भी गए, हर जगह गए, क्यों नहीं जाएंगे?
किसके किसके घर? ओवैसी जी क्यों नहीं गए थे?
मगर हम आपके बता रहे हैं कि अगर गुप्ता साहब मरते हैं तो एक रवैया, और और टेनी की गाड़ी से लोग मरते हैं तो एक रवैया, उसका घर बुलडोजर में नहीं आता। सुप्रीम कोर्ट को आपने तो ये नहीं कहा, सुप्रीम कोर्ट को आपने कहा कि हाँ और ये गलती हुई इसकी वजह से, अगर वो गाड़ी नहीं चलाता तो मरते क्यों लोग?
आपका एक मंत्री नहीं गया सर उन किसानों के घर जिनकी जिनकी
नहीं नहीं ए, ए, एक मिनट, आ, आप आप ये बताइए, सिख परिवार मारे गए, मुख्यमंत्री चले आते, बुला लेते लखनऊ उनको हेलीकॉप्टर से, आप नहीं बुलाए। आप माइनॉरिटी है ना वो, चलिए मुसलमान माइनॉरिटी से योगी सरकार को मोहब्बत नहीं है, कम से कम उनको बुला लेते उन सिखों को। उसका बेटा जो मरने वाले का बेटा सरहद पर हमारी हिफाजत कर रहा है, बाप कहता है कि बेटा तू सरहद की हिफाजत कर, मैं खेत में यहाँ पर अनाज उगाऊंगा और खिलाऊंगा। आप बताइए, आप मुलाकात भी नहीं करते। अच्छा चलिए वो नहीं मिले, प्रधानमंत्री कम से कम एक फोन कर लेते, राजनाथ जी फोन कर लेते डिफेंस मिनिस्टर कि भाई हम आपके साथ हैं।
ब्रजेश पाठक आपके मंत्री गए थे उनके घर जिनकी बाद में वहां पर पीट कर हत्या की गई थी, लेकिन किसानों के घर नहीं गए सर, कोई नहीं गया।
हाँ देखिए, नहीं नहीं, हम दोनों बातें बताते हैं। वैसे तो अगर बात कही, इन्होंने सिखों की बात कही, तो जिसका हाथ काट दिया गया जसबीर, वो तो कुछ नहीं था, उसके लिए किसी ने कोई शब्द बोला ना? वो सिख था, ना वो दलित था, ना वो किसान था, हाथ काट दिया गया, हाथ काट के लटका दिया गया। इतनी नृशंस हत्या कहीं और हुई होती तो पता नहीं कितना आसमान सर। इसलिए मैं कह रहा हूं कि ये किसी भी चीज को बहुत सेलेक्टिवली देखने का प्रयास करते हैं, हम समान रूप से देखते हैं। और एक और बात मैं कहूंगा, इसे अन्यथा नहीं लेना चाहिए। भीड़ किसी ने गाड़ी ने आकर पीछे कुचला, अगर भाग्य से कोई व्यक्ति देख लेता गाड़ी पीछे से आ रही है तो उसके बाद बचने की संभावना थी, पर अगर भीड़ ने घेर कर आपको लाठी से पीट पीट कर मारा, उसमें तो बचने की कोई संभावना नहीं थी।
आप जस्टिफाई कर रहे हैं क्या एक्सीडेंट को?
अब ना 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 ना, मैं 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 नहीं नहीं मैं ये कह रहा हूं, ये
जस्टिफाई कर रहे हैं
सुधांशु
कहा गया कि ये भीड़, नहीं नहीं मेरी बात सुनिए ना।
क्राइम को, एक्सीडेंट नहीं, क्राइम को।
अब ये कहा गया कि जान के जीप चढ़ाई गई है, तो 120 बी के मुकदमे के तहत यह जांच के बाद सिद्ध होगा कि वो जान के चढ़ाई गई या अपने आप या गलती से चढ़ी, ठीक है, ये जांच में प्रूव हो जाएगा। मगर जिसको घेर के मारा गया इसमें तो किंतु परंतु है ही नहीं।
इसमें भी कोई ये संभावना है कि बाई चांस वो फंस गया और बाई चांस लाठियां पड़ गई और बाई चांस वो मर गए, वो तो सरेआम हत्या है।
और उसमें बाई चांस है।
और यहां तक कहा गया ना, ना सुनिए ना, सुनिए, नहीं नहीं नहीं, मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं, आगे की बात तो सुनिए।
नहीं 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 का जी नहीं नहीं सर, कौन सी गाड़ी थी? थार, उसमें बाई चांस है। आप पीछे से चढ़ा रहे हैं लोगों पर।
टिकैत जी तो ये बोले कि जिन लोगों ने लाठी से पीट के मारे गए उन पे हत्या का मुकदमा नहीं चलना चाहिए। इसका जवाब दीजिए ना। आप इतना डिस्क्रिमिनेशन कैसे कर सकते हैं? हत्या हत्या है, दोनों तरफ से मुकदमा चलना चाहिए।
आप क्यों नहीं गए? आप लोग किसानों के घर क्यों नहीं गए?
दोनों, हमने सबको समान रूप से दिया, ये तो गए भी नहीं, दिया भी नहीं।
ब्रजेश जी कहाँ गए थे? ब्रजेश जी किनके घर गए थे जिनकी बाद में हत्या की गई थी?
जी मानी हुई बात है, चूंकि उनके यहां तो किसी ने नाम तक नहीं लिया तो इसलिए हम लोग गए। और जहां तक ये बात है तो ये लोग जब आए तो एक और बात समझिए भैया, लखीमपुर की इतनी दौड़ चल रही थी, इतनी दौड़ चल रही थी पंजाब से कि मुख्यमंत्री अलग आएंगे और उनके अध्यक्ष अलग आएंगे। इसका क्या मतलब था? इसका मतलब वहां लखीमपुर के किसानों से हमदर्दी नहीं है, उनके ऊपर राजनीति करने का उद्देश्य है।
नहीं मर
वरना अगर पार्टी है, और सुनिए, उधर प्रियंका गांधी अलग जाएंगी, राहुल गांधी जी अलग, भाई एक पार्टी के चार चार लोग जा रहे हैं, एक ही प्रांत के दो नेता अलग अलग जा रहे हैं, एक हवाई जहाज से जा रहा है और एक by road, Sidhu by road जा रहे हैं, चन्नी हवाई जहाज से जा रहे हैं।
और आप लोग सबको,
ये क्या है भाई?
और आप लोग हर जगह रोक रहे थे, अरेस्ट कर रहे थे सबको खाली।
हाँ, वो जो आपने बात कही उसका कारण जानते क्या है? ए, ये राहुल जी और प्रियंका जी के पास सिक्योरिटी कौन सी है? जेड प्लस नहीं है, Z plus with A S L. A S L का मतलब होता है एडवांस सिक्योरिटी लाइजनिंग। ये एसपीजी के बाद सबसे वो जो देश के गृह मंत्री के पास है, देश के रक्षा मंत्री के पास है, वो जहां जाएंगे तो पहले रूट को सैनिटाइज करते हैं, जहां जाना है उस जगह को देखते हैं और उसके बाद सिक्योरिटी फोर्सेस उनको वहां लेके जाते हैं। आप बगैर प्रोग्राम के अगर आप जाना चाहते हैं तो Z plus plus S L में मूव नहीं कर सकते। अब आप खुद नियम तोड़ते हैं, फिर कहते हैं सिक्योरिटी क्यों हटा दी गई।
ये तो ये सर, ये तो चुटकुला हो गया सर। आप उनकी सुरक्षा के लिए उनको बंदी बना रहे थे।
अरे चुटकुला क्यों? अच्छा ये बताइए, मैंने तो सही बोला ना, वो कहते हैं हमें जरूरत नहीं है।
अरे अरे जब नेता को जाना है तो जाना है, वो आपकी फिर सिक्योरिटी इंश्योर करना आपका काम है।
अरे मैंने आपसे कहा ना, अगर आप जाएंगे तो ना ना बंदी, अरे सुनिए भाई, आपको ये पता नहीं है, एएसएल वाला जहां जाएगा एक एक थाने को खबर होगी, तो आपको वेल इन एडवांस बताना पड़ेगा, वहां पुलिस का बंदोबस्त होगा, ऐसे नहीं कि हवा में चल दिए।
आप बंदी बना देंगे, फिर वो झाड़ू करते हुए वीडियो निकालेंगे। अच्छा सर, ये बताइए, सौ सीटों पर इनको फायदा पहुंचाएंगे आप?
हम
कितनी सीटों पर फायदा पहुंचाएंगे?
अरे ये इनको तो
जहां जहां आप लड़ेंगे सर, इन्हीं को फायदा होगा ना, मुस्लिम वोट बटेगा।
कहाँ कहाँ हमसे कुछ फायदा नहीं हो रहा इनको, बल्कि हम इनको नुकसान पहुंचा रहे हैं। बिहार में अगर सुनिए, बिहार में अगर आरजेडी के लोग हमारी बात मान लेते तो आज वो मुख्यमंत्री होते तेजस्वी।
कैसे?
नहीं माने हमारी बात को। हम, हम तो कई मरतबा प्रयास किए, कोशिश किए, मगर नहीं माने।
यहाँ अखिलेश जी बात कर रहे हैं, क्या बार बार कहा जा रहा है कि राजभर जी के जरिए, क्योंकि आपने पहले उनके साथ अलायंस किया था, राजभर जी के साथ आपको कोई पैगाम आया तो बता दीजिए सर।
नहीं नहीं नहीं, देखिए देखिए ना हमसे कोई को, कोई लव लेटर नहीं आया, कोई पैगाम नहीं आया, कोई कोई कुछ नहीं, मुझे बोले जा रहे हैं।
कोई लव लेटर नहीं है, इस लैला का कोई मजनू बनने को तैयार नहीं है।
नहीं नहीं नहीं, कोई मुझे इसकी कोई फिक्र नहीं है, मुझे इसकी कोई फिक्र नहीं है। ये उत्तर प्रदेश की जनता देख रही है, और उत्तर प्रदेश जनता फैसला करेगी। हम ये बता रहे हैं कि आप यादव जो है नौ परसेंट हैं और दो दो मरतबा मुख्यमंत्री बन गए।
बार बार डरा रहे हैं सर, अब आप यादव के नाम पर डरा रहे हैं मुसलमानों को।
नहीं, डरा नहीं रहे, नहीं डरा डरा नहीं रहे, हकीकत बयान कर रहे हैं। उन्नीस परसेंट को आप क्या करेंगे? हम क्या कोई बैंड बाजा की पार्टी है मुसलमान के हारमोनियम लेके वाह वाह करें और आपका तारीफ करें, थाली बजाएं और घर में बैठ जाएं?
सर, पर मुस्लिम वोटर, मुस्लिम वोटर देखेगा ना सर कि कौन मोदी योगी को हरा सकता है।
अरे आप सुनिए मैडम,
जब आप पिछली बार सैंतीस सीट पर लड़े, इस बार आप सौ पर लड़िएगा, जब आप, आप मुख्यमंत्री नहीं दे सकते तो आपको क्यों वोट देगा?
अच्छा ये, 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 ये एक, एक, एक मिनट, ए, एक, एक मिनट, दो हजार नहीं, नहीं, 2019 में हम तो हम नहीं लड़े, बीएसपी और सपा मिलकर लड़े, 75% मुस्लिम वोट मिला और बीजेपी को 75 हिंदू वोट मिला, आपसे 15 सीट जीत पाए, हमारी वजह से हार गए क्या आप? अखिलेश यादव के परिवार के तीन तीन लोग हार गए, हमारी वजह से हार गए। इनमें इतनी अकल नहीं है कि हार रहे अपनी वजह से और जीतते हैं तो नेता की वजह से जीते, हारे तो मुस्लिम वोट नहीं दिया। हम मुसलमानों से कह रहे हैं कि भैया आप कब तक ये हार जीत में लग रहे हैं, अपनी लीडरशिप को डेवलप करिए। आपका बार्गेनिंग पावर क्या है पॉलिटिक्स में? आपका कुछ है ही नहीं। आज उत्तर प्रदेश में मुस्लिम वोट की कोई अहमियत नहीं है, मैं बता रहा हूं आपको। वोट की अहमियत कब होगी? जब ये अपनी इंडिपेंडेंट पॉलिटिकल लीडरशिप को बनाएंगे। अरे डर डर कर, डर, क्या डर डर के रहेंगे?
और आप मसीहा हैं उनके।
नहीं, मैं बिल्कुल मसीहा नहीं हूं, मैं बिल्कुल मसीहा नहीं हूं, मैं, मैं
हाँ, तो बस आप ही कह रहे हैं ना इनका कोई लीडरशिप नहीं है, आप मसीहा आए हैं हैदराबाद से।
नहीं, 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 बिल-, मैं वो तो वो, मैं तो वही कह रहा हूं ना कि मैं वहां पर अपनी मकबूलियत में इजाफा करने नहीं आया हूं। मैं ये चाहता हूं कि जिस तरह हर समाज ने अपनी लीडरशिप बना ली, उस तरह मुस्लिम समाज अपनी लीडरशिप बनाए, पॉलिटिकल लीडरशिप बनाए।
हम्म, तो उन्नीस परसेंट पे आप कैसे जीत जाइएगा?
अरे छह, अ, नौ परसेंट, नहीं, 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 नौ परसेंट यादव की लीडरशिप है, बागेल की लीडरशिप है, कुर्मियों की लीडरशिप है, जाट की लीडरशिप है।
बाकी चाहिए ना,
अब तो जा-, अब तो कह रहे हैं कि डिप्टी सीएम अखिलेश जाट को बना देंगे। क्या बात है, उन्नीस परसेंट को नहीं बनाएंगे आप? यही तो हम कह रहे हैं ना।
तो किसी को तो साथ लेके जाना पड़ेगा ना। अब आपसे कोई साथ हाथ मिलाए तब ना।
अरे आ, म-, अरे मैडम, बहुत से लोग हाथ मिलाएंगे, बहुत, अरे आप देखते जाइए,
कौन? कुछ हम लोगों को संकेत दीजिए किससे बातचीत हो रही है।
नहीं जब हो जाएगा आपको बता देंगे, अभी आइए तो इतना जल्दी
तो सौ सीटों पर लड़ेंगे या पूरी सीटों पर?
नहीं।
क्योंकि देखिए, नहीं सर, एक, एक, एक बहुत सीरियस क्वेश्चन है।
स-, देखिए, ह-, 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 हमने
अगर आपको योगी को चुनौती देनी है तो मुस्लिम मतदाता ये देखता है कि मैं ऐसे व्यक्ति को वोट दूं जो योगी का को हरा सके। जब आपकी सरकार नहीं बनते हुए देखेंगे तो आपकी लोकप्रियता में आके ताली खूब बजाएंगे। आप अच्छे अच्छे भाषण देते हैं बैरिस्टर साहब, खूब ताली बजाएंगे, वोट देते समय सोचेंगे अखिलेश को दे दूं।
मैडम, मैडम सुनिए, मैं नहीं, तो आ, आप ये समझ रहे हैं कि जो हिंदू भाई हमारा है, जो यादव है, जो वो नहीं हराएगा योगी को, हम ही हराएंगे। हम ठेका लेकर रखे क्या? बताइए, वो लोग क्या करेंगे? वो लोग इंतजार करेंगे कब तक हमको ले जाकर सामने पेश करके आप, अ, दिखाएंगे, डराएंगे?
आपने ध्रुवीकरण का काम ओवैसी जी को आउटसोर्स कर दिया है।
देखिए, ओवैसी जी जो काम कर रहे हैं ये तो वो लोग बहुत पहले कर चुके हैं। अभी आपने जो बोला ना लैला मजनू, मैं उसी से बात शुरू करता हूँ। हकीकत क्या है कि यहाँ कई मजनू खड़े हो गए हैं। एक है मजनू वो जो मतलब मुस्लिमों की स्थिति लैला की तरह हो गई है। एक मजनू है समाजवादी पार्टी, जो क्या कहती है, अरे मेरा कारनामा तो देख, मैंने गोली चलवाई थी। दूसरी कांग्रेस पार्टी, वो क्या कहती है, अरे मैं तेरा आशिक पुराना वो तो देख। और अब एक ये आ गए कहते मेरा खानदानी घराना तो देख। तो समस्या तो ये है कि इन लोगों में आपस में एक कंपटीशन चल रहा है। हम तो कुछ भी नहीं कह रहे हैं, हम तो विकास की बात करते हैं। और आप मोहतरमे मजलिस मुहाफिज इत्तिहादुल मुसलमीन आकर कहते हैं कि साहब सब बिरादरियों का नेता है तो मुस्लिमों का क्यों नहीं होना चाहिए। ये एग्जैक्टली वही है जो 100 साल पहले हुआ था। 1920 में जिन्ना ने यही कहा था कि भाई क्यों तिलक, गोखले, गांधी, नेहरू की कांग्रेस के साथ रहोगे, अब अपने साथ आ जाओ। वो आज कह रहे हैं क्यों मुलायम, मायावती, कांग्रेस, राहुल इनके साथ रहोगे, अपने साथ आ जाओ। तो ये तो आपस में कंपटीशन है, इसका हमसे कोई लेना देना नहीं।
जिन्ना परस्त हैं आप, मुसलमानों की पॉलिटिक्स करते हैं, आप बीजेपी की बी टीम हैं, योगी जी कहते हैं आप समाजवादी पार्टी के एजेंट हैं। जवाब दीजिए सर।
मैं आज सुबह में देखा कि सुप्रीम कोर्ट में यूपी सरकार ने कहा कि उत्तर प्रदेश में जो गंदी हवा आ रही है उसकी वजह पाकिस्तान है। तो अब क्या बोल सकते हैं, वो सरकार ये कह रही है कि पाकिस्तान से पोल्यूशन हो रहा है तो सीजीआई ने ऑब्जर्व किया कि क्या मैं यहाँ बैठकर पाकिस्तान के इंडस्ट्रीज को बैन करूं। तो ये हम अकेले नहीं है, सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच चुकी हैं कि पाकिस्तान से पोल्यूशन हो रहा है यूपी में, ये आपके यूपी सरकार ने कहा। तो हर चीज़ में जिन्ना नज़र आता है, जिन्ना की ज़रूरत नहीं है, गन्ने की कीमत की ज़रूरत है, जो उस पर बात नहीं करते। अब रहा सवाल कि हमने तो कभी जिन्ना का नाम लिया ही भी नहीं, ना हम ख्वाब में भी सोचते। अगर आप रिकॉर्ड निकाल कर देखेंगे तो जितना नाम जिन्ना का समाजवादी और बीजेपी ने लिया, हम तो नहीं लिए। मगर ये जिन्ना की बात क्यों करते, हमको समझ में नहीं आता।
नहीं, अखिलेश यादव ने छेड़ा इस बार।
मैं बिल्कुल सही कह रहा हूँ
नहीं तो, तो वो मुस्लिम्स के एक कॉन्फ्रेंस में थे, ये समझते हैं ना वो कि जिन्ना का नाम लेंगे तो वो हमारी तरफ आएंगे।
ना ना ना, नहीं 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 नहीं, वो उनकी अगर ऐसा उन्होंने सोचकर बोला तो बिल्कुल गलत है।
क्यों पाकिस्तान परस्त समझते हैं, जिन्ना परस्त समझते, समझते हैं नेताओं
मुसलमान को, भारत के मुसलमान को जिन्ना से क्या करना है? हमने तो रिजेक्ट किया, हम तो इंडियन बाय बर्थ भी हैं और बाय चॉइस भी हैं, तो जिन्ना से हमको क्या करना है?
हम्म
जिन्ना को जो मानने वाले थे वो चले गए पाकिस्तान को, जो भारत की खूबसूरती को मानते थे, डाइवर्सिटी को मानते थे, प्लुरलिज्म को मानते थे। और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने जो दिल्ली के जामा मस्जिद की सीढ़ियों पर खड़े होकर मुसलमानों से कहा था कि तुम हिजरत के मुक़द्दस नाम पर फ़रार की ज़िंदगी मत गुजारो, और तुम्हारी आवाज़ के बगैर इस मुल्क में फैसले अधूरे रहेंगे। उन तारीखी जुमले थे उनके जो सरकार की तरफ से उन्होंने कहा था। तो हमने
आप बस उन्नीस फीसदी पे ही सेंटर्ड रहेंगे। ये अगर कहें हिंदुओं की बात तो गलत है, आप उन्नीस फीसदी और उनका कोई नेता है नहीं है, मैं ही नेता हूं बोले तो ठीक बात है।
नहीं नहीं नहीं, देखिए ऐसा है ना कि सबसे बड़ा बेहतरीन काम जो बाबा ने किया उत्तर प्रदेश में वो ये किया कि बाबा मुख्यमंत्री है ना वो, तो बाबा ने ये काम किया कि मोदी अमित शाह ने सबको हिंदू बना दिया था, तो बाबा ने साढ़े चार साल में ठाकुरवाद ठाकुरवाद इतना किया कि अब उनका डिप्टी चीफ मिनिस्टर बोलता है कि मैं मौर्य हूँ, एक डिप्टी चीफ चीफ मिनिस्टर कहता है मैं ब्राह्मण हूँ, और मोदी जी बाघेल को मिनिस्टर बनाते हैं, अनुप्रिया को कुर्मी का बनाते हैं, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है।
बाबा कौन? हम्म
ये बात बिल्कुल सच है कि रियलिटी है, उत्तर प्रदेश हो या भारत की पॉलिटिक्स की।
पर फर्क क्या है? मैं आ रही हूँ सर आपके पास, फर्क क्या है? ये भी कोई भ्रम नहीं देना चाहते, ये भी किसी मुस्लिम को वहां पर ना टिकट देते हैं ना मंत्री बनाते हैं।
हम तो देते हैं,
मोहसिन रजा को लेकिन बना दिया है इन्होंने।
हाँ बना है ना वो।
पर, पर आप तो आप, आप तो सिंगुलर पॉलिटिक्स करते हैं, आप तो कहते हैं उन्नीस फीसदी का ही मुझे रिप्रेजेंटेशन करना है।
नहीं नहीं नहीं, नहीं इसीलिए हम आ, ये कह रहे हैं कि जो कमज़ोर है उससे इंसाफ होना ना, ताकतवर से इंसाफ की बात नहीं करेंगे आप, जो कमज़ोर है उसको उठाना पड़ेगा। और हकीकत है उत्तर प्रदेश में अगर आप सोशल एजुकेशनल इकोनॉमिक इंडिकेटर्स देखेंगे तो सबसे कम उत्तर प्रदेश के मुसलमानों के हैं। बिल्कुल सच है, ये तो गवर्नमेंट का डेटा कह रहा है, मैं नहीं कह रहा हूँ।
यूपी में ठाकुरवाद का वो चना फेंक रहे हैं कि आप लोग ठाकुरवाद की वजह से
आ, दोनों बातों का जवाब देता हूं। देखिए, जिन्ना का नाम हमने नहीं लिया था, अखिलेश जी ने लिया था। अयोध्या राइजिंग किताब सलमान खुर्शीद जी ने लिखी, हमने नहीं लिखी।
लपका किसने, लपका किसने जिन्ना को?
नहीं नहीं, लपका अब लीजिए, आप ये बात कहेंगे, लपकने की बात नहीं, उछाला किसने पहले ये तो बताइए ना। अब दूसरी बात मैं बताता हूं। इसके अलावा हिंदुत्व में भाषण राहुल गांधी ने दिया, हमने नहीं दिया, और इन्होंने सही कहा, ये नहीं बोलते हैं। कारण क्या है ना, ये तो साक्षात मूर्तिमान स्वरूप है ना, तो इन्हें बोलने की जरूरत नहीं है, ये तो करके दिखाते हैं। इसलिए मैं तो कहूंगा कि समाजवादी पार्टी इनकी भी टीम है, क्योंकि जो ये चाहते हैं, जो इनके दिल में है, वो लोग सिर्फ बोल के रह जाते हैं। हाँ, अब ये बात इन्होंने इन्होंने जात की बात कही तो मैं ये भी कहना चाहता हूं, जात नहीं नहीं, ये ये तो मूर्तिमान स्वरूप है, साक्षात, इसमें कोई उन्नीस बीस ही नहीं है।
कैसे इनके, इनके दिल में जिन्ना, सर एक सेकंड एक सेकंड, इनके दिल में जिन्ना है।
अब दूसरी बात मैं कहता हूं, आपने जात की बात कही, देखिए यही मैं कहना चाहूंगा, एक बहुत अजीब बात है, जब हिंदू समाज की बात आए तो ब्राह्मण, ठाकुर, दलित, यादव, जाट, कुर्मी सब हो जाते हैं। भाई वहां क्यों नहीं होता? आप कभी बताइए कि ये शिया, ये सुन्नी, ये देवबंदी, ये बरेलवी, ये अहले हदीस और ये तुर्क, ये बहना, ये गद्दी, ये घोसी, ये पसमंदा, ये तो नहीं होता है। यही तरीका है कि एक में तो जात दिखाते रहो और बाकी में, जबकि मैं एक और बात कहूंगा पूरे अदब के साथ, विद्वान आदमी है ये, एक मुसलमानों का फिरका बताएं जिसने दूसरे के खिलाफ फतवा ना जारी कर रखा हो कि एंटी इस्लामिक है। और दुनिया भर में, भारत में ही नहीं, दुनिया भर में लड़ाई एक दूसरे के खिलाफ ना लड़ रहे हो, मगर यहां पर सब मुत्तहिद हो जाते हैं और हम लोग भी इसमें आ जाते हैं। हाँ साहब सब एक है। जैसे मैं तो लखनऊ के रहने वाला हूं साहब, बचपन में मैंने हिंदू मुस्लिम दंगे नहीं देखे, शिया सुन्नी दंगे देखे थे, मगर ये चीज कहीं सामने नहीं आती है। इसलिए ये भी एक षड्यंत्र है कि हिंदू समाज को वर्ग, जाति और उसमें विभाजित करके रखिए, और अगर आप जातियों में विभाजित करें तो वो सोशल, वो सोशली एक बड़ा अच्छा काम है।
प्रधानमंत्री का एक डायलॉग आपको याद दिलाऊं, अभी जो नया मंत्रिमंडल विस्तार हुआ, प्रधानमंत्री ने खुद कहा कि हमने दलितों को जगह दी है, देखिए उनका सम्मान हम पार्लियामेंट में कर रहे थे, विपक्ष को स्वीकार नहीं है।
और जैसे ही ना ना नहीं, मैं ये कह रहा हूं, मैं इसी बिंदु पे आ रहा हूं, अरे भाई मैं उसी पे आ रहा हूं, उसी पे आ रहा हूं, अरे मैं उसी पे आ रहा हूं, नहीं नहीं मैं उसी पे आ रहा हूं, मगर मगर जब आप सारी जातियों को साथ में लेके एक यूनिट, एक छत्र के नीचे आ जाए, वो वो सांप्रदायिकता है।
अब तो आपने भी वही दाना डालना शुरू कर दिया है सर। अजय मिश्रा टेनी आपके इतनी बड़ी मजबूरी क्यों बन गए हैं सर, बताइए? ब्राह्मण मंत्री बनाया, यही मजबूरी है ना। अब उनको हटाने में डर रहे हैं कि इकलौता बनाया था। क्यों पंडित जी सही नहीं बोल रहे?
नहीं नहीं, देखिए, जहां तक वो विषय कोर्ट में विचाराधीन है तो वो तकनीकी आधार के ऊपर तय होगा, जो भी तय होगा उसके ऊपर हम लोग बात करेंगे। और जहां तक हम लोगों की जात की बात करते हैं तो मैं तो ये कहना चाहूंगा, ये एम वाई कॉम्बिनेशन क्या था ये बताइए। चार जातियों को जूते मारने वाली किसकी वो थी? बिहार में भूरा बाल निकाल रहा हूं, भूरा बाल, चार जातियों का नाम अजगर, चार जातियां खा जाएंगी, खाम के एच ए एम, ये सब जुमले किसके हैं? ये आज से तीस चालीस साल पहले से चला आ रहा है। जातियों में विभाजित करो और उसके बाद अपना उल्लू सीधा करो।
आप हिंदुओं को जातियों में बांटकर फायदा लेना चाहते हैं और मुस्लिम के जातियों की बात नहीं करते।
पहले तो मैं सुधांशु साहब से एक गुजारिश करूंगा कि आप अखिलेश यादव, राहुल गांधी एक जगह बैठ जाइए। अगर आप बोले तो इस होटल में रूम बुक करा देता हूँ, डिसाइड कर लीजिए कि मैं क्या हूँ, आप डिसाइड कर लीजिए। उसके बाद आप आप तमाम मिलकर एक साइन करके बोलिए ये हम सर्टिफाई कर रहे हैं, ये सर्टिफिकेट मैं अपने घर में नहीं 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 हम हम कर देंगे ना, हमारे लिए बोल रहे हैं।
पता है उस कमरे में कौन सी कयामत आएगी, ये सब एक साथ बैठेंगे तो।
चलिए, अच्छा दूसरी बात ये है कि आपने मुसलमानों के बारे में सब सही कहा कि इसमें ज़ातें हैं, कास्ट मैं भी मानता हूँ, मगर ये बताइए कि अगर वो कास्ट को आप ले लेंगे तो उसका पॉलिटिकल एम्पावरमेंट क्या है? क्या कोई उसका नेता है? भाई ब्राह्मण समाज का आपने अभी एग्जाम्पल दिया, आपके यूनियन मिनिस्टर हैं, गाड़ी उनकी, बेटा उनका, चार को मारता है, मर मंत्री है, क्यों नहीं हटा रहे? क्योंकि उनके वोट चाहिए। आपने खुद कैबिनेट एक्सपेंशन में किया, प्राइम मिनिस्टर ने खड़े होकर पार्लियामेंट में कहा कि हमने ओबीसी समाज के लोगों को मिनिस्टर बनाया, प्राइम मिनिस्टर खुद करते हैं। तो हम तो वही कह रहे हैं ना कि पॉलिटिकल एम्पावरमेंट मुसलमानों का होना चाहिए। और ये रियलिटी है, मुसलमानों में डाइवर्सिटी है, मुसलमानों में अंसारी है, मुसलमानों में कुरैशी है, मुसलमानों में मुस्लिम गुज्जर भी है, सैफी भी है, बहुत से सैयद हैं, पठान हैं, बहुत सी बरादरियां हैं, मगर एक चीज़ जो उनमें नहीं है वो पॉलिटिकल एम्पावरमेंट नहीं है। और इसी वजह से हम पीछे हो रहे हैं। आपने सही कहा M Y combination, M Y combination में खाली वाई को फायदा हुआ, और आपके पास, आप तो साढ़े चार साल में मुख्यमंत्री ने सिर्फ ठाकुरवाद किया, इसीलिए बीजेपी परेशान है, दर्द सर का शिकार बीजेपी है कि अब कैसे करें कि हम कैसे ठाकुरवाद के टैग को निकालें। और आपने भी ऐसा जुमला बोल दिया, वो बेचारे नोटिस ही नहीं किया आपने, पंडित जी कह दिया उनको।
पर यह बताइए कि आपका खेल भी तो समझ में आ रहा है सर, मुस्लिम दलित कॉम्बिनेशन आप चाहते हैं, अंबेडकर की पार्टी से वहां पर महाराष्ट्र में आपने गठबंधन किया, वहां से लेकर अब तक आप भी छोटी पार्टी है राजभर साहब के साथ, आप भी तो एक एक स्ट्रैटेजी से चल रहे हैं ना।
नहीं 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 जाहिर है मैडम, आपका शुक्रिया, आपने हम स्ट्रेटेजी की बात की, मगर जहां तक दलित समाज की बात है, अब बताइए थोड़े दिन पहले क्या हुआ, मर्डर हो गया एक परिवार का, दो दो मर्डर हो गए, कितने मर्डर होते हैं यूपी में, दलित समाज पे जुल्म हो रहा है, ये तो बात बिल्कुल सच है। अच्छा, और एक देखिए, जुल्म जब होता है ना, एक गुप्ता साहब मर गए गोरखपुर पुलिस कस्टडी में, तो फौरन मुख्यमंत्री दौड़े, अखिलेश दौड़े, मुख्यमंत्री ने कहा पचास लाख नौकरी, अखिलेश ने इक्कीस लाख का चेक दे दिया। वही एक उत्तर प्रदेश कासगंज में अल्ताफ मारा गया पुलिस कस्टडी में, कोई पूछता नहीं है। फैसल उन्नाव मारा गया, कोई पूछता नहीं है। तो एट्रॉसिटीज में भी अगर आप डिस्क्रिमिनेशन करेंगे तो फिर ये तो रियलिटी बता रहा हूं मैं आपको, इसमें गलत क्या कह रहा हूं मैं।
अट्रॉसिटीज में भी आप लोग हिंदू मुस्लिम करते हैं।
देखिए, जहां तक एट्रोसिटीज़ की बात है, हम किसी भी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं करते। मैं तो एक सिंपल सी बात कहना चाहूँगा, इनके नज़रिए में हमेशा आता है। पहले तो एक बात क्लियर कर दूं, इन्होंने हमारे मुख्यमंत्री जी के लिए कहा कि भाई वो ठाकुर हैं। मान्यवर, जिसको हिंदू धर्म की परंपरा को पता हो कि जो व्यक्ति संत हो जाता है वह व्यक्ति अपना पूरा परिवार, जात तो छोड़िए परिवार छोड़ देते, अपना पिंड दान कर दिया जाता है, नाम बदल दिया जाता है। इसीलिए योगी जी अपने शपथ पत्र में अपने पिता का नाम नहीं लिखते, अपने गुरु महंत अवैद्यनाथ का नाम लिखते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ परंपरा है, जात न पूछो साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान, मोल करो तलवार का, धरी रहे दो म्यान। अब मैं दूसरी बात पे आता हूं। देखिए, इनका तो अपना एक चश्मा है, एक नजरिया है, जैसी नजर है वैसा नजरिया है, इसलिए इनको तो यह भी नजर आता है। ये कोई आज की बात थोड़ी है कि मुस्लिमों पे अत्याचार ज्यादा हो रहा है, उनके ऊपर कार्रवाई ज्यादा हो रही है। ये जब पोटा आया था तब भी यही कहा गया था। चलिए, पोटा लाए हम थे, हटाया था कांग्रेस ने। अरे टाडा याद करिए, लाए राजीव गांधी और हटाया गया नरसिम्हा राव के जमाने में। किस लिए? मुस्लिम ज्यादा शिकार हो रहे हैं। ये मुस्लिमों के अंदर जो एक विक्टिम कार्ड खेलने का जो तरीका है, उसने मुस्लिम समाज का बहुत अहित किया। क्यों? अब मैं ये भी बताता हूं। हमारी सरकार आने से पहले उत्तर प्रदेश में पूर्वांचल का इलाका देखिए तो कौन से नाम जाने जाते थे? अतीक अहमद, मुख्तार अंसारी, अबू सलेम, छोटा शकील। अब तो वो नाम नहीं दिखते। और मैं कहता हूं, ये तब से नाम दिखने लगे जब से देश सेकुलर हो गया। जब ये देश सेकुलर नहीं था 1976 से पहले इसी उत्तर प्रदेश में बदायूं का रहने वाला शकील बदायूनी एक भजन लिखता था। लखनऊ का नौशाद अली उसको संगीत देता था और मोहम्मद रफी गाता था, और भजन क्या था? मन तरपत हरि दर्शन को आज, मोर तेरे बिन बिगड़े सगरे काज। इसी उत्तर प्रदेश में मजरूह सुल्तानपुरी होते थे, जोश मलिहाबादी होते थे, अकबर इलाहाबादी होते थे, कैफी आजमी होते थे, मगर जब से सेकुलर हो गया, अबू सलेम, छोटा शकील, मुख्तार अंसारी, अतीक अहमद होने लगे, प्रॉब्लम वहां पे।
और ये वाले नाम आपको बहुत पसंद है, वहां शहाबुद्दीन से लेकर यहाँ पर यूपी में।
नहीं नहीं, इनकी पार्टी में जो 100 एमएलए हैं, क्रिमिनल केसेस उन पर हैं, दूध के धुले हुए हैं। 100 एमएलए के ऊपर क्रिमिनल केसेस हैं, क्या बात कर रहे हैं ये? 100 एमएलए के ऊपर क्रिमिनल केस हैं, जब नहीं दिखा गया क्या? वो क्या लोकप्रिय नेता हैं और ये तमाम के तमाम बाहुबली हैं? 100 केसेस क्रिमिनल केसेस हैं, एक से एक केस है उनके ऊपर।
सर, लंदन में पढ़ा हुआ बैरिस्टर आज बाहुबलियों को डिफेंड कर रहा है, पॉलिटिक्स की मजबूरी है क्या?
नहीं डिफेंड नहीं, नहीं, नहीं डिफेंड, देखिए डिफेंड नहीं कर रहा हूं मैं, ये कह रहा हूं कि जब संविधान के तहत अगर आप उनको कन्विक्शन दिला दीजिए, नहीं लड़ेंगे इलेक्शन, नहीं लड़ेंगे इलेक्शन, कौन बोल रहा है? मगर अगर आप ये कह रहे हैं कि आपकी पार्टी में 100 एमएलएज हैं जिन पर क्रिमिनल चार्जेस हैं, अच्छा ये पूछिए उनसे, 77 केसेस मुजफ्फरनगर राइट्स के विड्रॉ कर लिया आपने, क्यों विड्रॉ करे भाई? और रहा सवाल टाडा का, क्या कन्विक्शन रेट था टाडा का? Not even two, two three percent. POTA का क्या कन्विक्शन रेट था? Not even two three percent. आप कानून तो इस्तेमाल कर रहे हैं ना, मगर उसका कन्विक्शन रेट का। अच्छा और एक बात, ये आपका टेनी साहब, आपने घर क्यों नहीं तोड़ाया उनका? बुलडोजर क्यों नहीं लगाया उसको? अगर वही कोई करता है, बाबा बोलते बुलडोजर लगा दूंगा, इनका क्यों नहीं लगाया? क्योंकि वो बड़ी बरादरी के हैं, उनका वोट चाहिए, तो घर को छोड़िए, उनका बेटा तो टहल रहा था, वीडियो निकला तो सुप्रीम कोर्ट ने सो मोटो लेकर उसको भिजा दिया। ये तो ये आप करेंगे तो सब चीज सही है, और कोई हम बोल रहे हैं कि भाई ये आप कर रहे हैं तो कोई गलत नहीं है। अच्छा ये बताइए, गोडसे की तारीफ मैंने की, हेमंत करकरे को बदुआ मैंने दी, आपके पास है ना, किसने किया? और आप सब भूल जाते हैं इन बातों को।
सैया भये कोतवाल सारे केस वापस ले लिए।
आपने अच्छी शब्द बोल दिया, सैया भाई कोतवाल। जानते हैं कहाँ पे हुए थे जाके कोतवाल? अभी जहाँ इन्होंने बात शुरू की वहीं से। आपने तो कहा कि ये तरफदारी कर रहे हैं। मुख्तार अंसारी पे मुकदमा दर्ज हुआ यहाँ, और जहां पे कहां पे उनको सैया कोतवाल नजर आए? पंजाब में महफूज मुकाम पर जलवा अफरोज थे। या यूं कहूं शुद्ध हिंदी में, पंजाब की कांग्रेस सरकार के स्नेहपूर्ण सानिध्य में स्वास्थ्य लाभ कर रहे थे। अब बताइए कौन बी टीम है, कौन ए टीम है? दोनों में गजब की जुगलबंदी है।
अरे ये समझ नहीं आ रहा है, हैदराबाद की बिरयानी, अवध की बिरयानी, कौन सी बिरयानी अच्छी है?
वो अब मैं, अब मैं इस पे आ रहा हूं, अब इस पे भी आ रहा हूं। देखिए ऐसा है कि जो लखीमपुर की घटना हुई वो बहुत दुखद थी, परंतु मैं कहना चाहूंगा कि वहां 4 नहीं 8 लोगों की हत्या हुई थी। 4 लोगों की कुचल कर हत्या हुई और 8 लोगों को घेर कर पीट पीट कर मार दिया गया।
और जब हम संवेदनशीलता से बात करेंगे तो सारी हत्याएं एक समान हैं और सबके ऊपर एक समान कार्रवाई होनी चाहिए। परंतु यहां समस्या क्या है कि उसमें भी देखा जाता है कि ये वाली हत्या के बारे में बोलने में लाभ है, अमुक हत्या के बारे में बोलने में लाभ नहीं है। हमने अगर मुआवजा देने की बात कही तो सबके लिए कही।
हम्म।
मुजफ्फरनगर का जो इन्होंने केस कहा, मुजफ्फरनगर तो बड़ा यूनिक केस था। याद करिए, एक लाइन बोल दूं, अखिलेश जी की सरकार के समय में इन्होंने जितने लोगों पे रासुका लगाई थी, कोर्ट में कोई सस्टेन नहीं कर पाए, वो अलग बात है।
आपको भी सर नाम, नाम पता होगा क्या? ठीक है।
इन्होंने कहा हम एक समुदाय के केसेस विड्रॉ करेंगे, हाई कोर्ट से फटकार लगी इसलिए रुक गए। ऐसा कोई सरकार करती है कि कोई सांप्रदायिक दंगा हुआ तो हम एक कम्युनिटी के केसेस विड्रॉ करेंगे? तो उस ढंग का जो आपने कार्य किया था वो और कुछ नहीं था, वो आपके दिल में था, वो कह रहे थे, इसलिए जुगलबंदी इन दोनों में है और आरोप जो है दूसरों पे लगाते हैं।
कभी आपका दिल आएगा कि आप उन लोगों के घर जाएं जिनको वहां पर, जिनकी लिंचिंग हुई थी ना सर, उनको दिन दहाड़े उस घटना के बाद वहां पर पीट पीट कर मारा गया था, उन परिवारों का दर्द क्यों नहीं दर्द लगता है ओवैसी जी को? आपको तो नाम भी नहीं याद होगा सर।
अखलाक के घर को कौन गए थे? आप गए थे, मैं गया था, मैं गया था अखलाक घर को।
यही तो मैं कह रही हूं, आप मेरे ही बात को प्रूव कर रहे हैं।
नहीं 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 सुनिए, नहीं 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 सुनिए, नहीं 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 सुनिए, अरे और, और, और एक और एक बात, ये बोल रहे हैं कि और लखीमपुर में इतने लोग मारे गए, सुप्रीम कोर्ट जाकर कहिए बात ये।
आप अखलाक के घर जाएंगे, आप ऐसे नाम गिन कर रखेंगे।
सुप्रीम कोर्ट में तो आपने तो आपको मानना पड़ा कि आप गलती किए।
नहीं, आप मेरे पहले मेरे सवाल का जवाब दीजिए।
आप बोलिए जवाब साहब,
आप अखलाक के घर जाएंगे, आप चार हिंद मुस्लिम नाम यहाँ गिनाएंगे, आप क्यों नहीं उन परिवारों के घर गए? आप इनको आईना दिखाते जिनकी वहां लिंचिंग हुई थी, जिनको हादसे के बाद आप गए थे उनके घर?
किसने कहा नहीं गए थे? बिल्कुल हमारे पार्टी, हमारे पार्टी के लोग गए थे।
किसके किसके घर?
मुझसे नहीं, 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 नहीं गए थे मत बोलिए, बिल्कुल गए थे, पार्टी के लोग गए, मुलाकात किए, हाथरस में भी गए, हर जगह गए, क्यों नहीं जाएंगे?
ओवैसी जी क्यों नहीं गए थे?
पर हम आपके बता रहे हैं कि अगर गुप्ता साहब मरते हैं तो एक रवैया, और, और टेनी की गाड़ी से लोग मरते हैं तो एक रवैया, उसका घर बुलडोजर में नहीं आता। सुप्रीम कोर्ट को आपने तो ये नहीं कहा, सुप्रीम कोर्ट को आपने कहा कि हाँ और ये गलती हुई इसकी वजह से, अगर वो गाड़ी नहीं चलाता तो मरते क्यों लोग?
आपका एक मंत्री नहीं गया सर उन किसानों के घर जिनकी
नहीं नहीं, ए, ए, एक मिनट, आ, आप, आप ये बताइए, सिख परिवार मारे गए, मुख्यमंत्री चले आते, बुला लेते लखनऊ उनको हेलीकॉप्टर से, आप नहीं बुलाए। आप माइनॉरिटी है ना वो, चलिए मुसलमान माइनॉरिटी से योगी सरकार को मोहब्बत नहीं है, कम से कम उनको बुला लेते उन सिखों को। उसका बेटा जो मरने वाले का बेटा सरहद पर हमारी हिफाजत कर रहा है, बाप कहता है कि बेटा तू सरहद की हिफाजत कर, मैं खेत में यहाँ पर अनाज उगाऊंगा और खिलाऊंगा। आप बताइए, आप मुलाकात भी नहीं करते। अच्छा चलिए वो नहीं मिले, प्रधानमंत्री कम से कम एक फोन कर लेते, राजनाथ जी फोन कर लेते डिफेंस मिनिस्टर कि भाई हम आपके साथ हैं।
ब्रजेश पाठक आपके मंत्री गए थे उनके घर जिनकी बाद में वहां पर पीट कर हत्या की गई थी, लेकिन किसानों के घर नहीं गए सर, कोई नहीं गया।
हाँ देखिए, नहीं नहीं, हम दोनों बातें बताते हैं। वैसे तो अगर बात कही, इन्होंने सिखों की बात कही तो जिसका हाथ काट दिया गया जसबीर, वो तो कुछ नहीं था, उसके लिए किसी ने कोई शब्द बोला?
ना वो सिख था, ना वो दलित था, ना वो किसान था, हाथ काट दिया गया, हाथ काट के लटका दिया गया। इतनी नृशंस हत्या कहीं और हुई होती तो पता नहीं कितना आसमान सर। इसलिए मैं कह रहा हूं कि ये किसी भी चीज को बहुत सेलेक्टिवली देखने का प्रयास करते हैं, हम समान रूप से देखते हैं। और एक और बात मैं कहूंगा, इसे अन्यथा नहीं लेना चाहिए। भीड़, किसी ने गाड़ी ने आकर पीछे कुचला, अगर भाग्य से कोई व्यक्ति देख लेता गाड़ी पीछे से आ रही है तो उसके बाद बचने की संभावना थी, पर अगर भीड़ ने घेर कर आपको लाठी से पीट पीट कर मारा, उसमें तो बचने की कोई संभावना नहीं थी।
आप जस्टिफाई कर रहे हैं क्या?
अब ना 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 ना, ना मैं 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 नहीं नहीं मैं ये कह रहा हूं, ये
एक्सीडेंट को जस्टिफाई कर रहे हैं?
सुधांशु
कहा गया कि ये भीड़, नहीं नहीं मेरी बात सुनिए ना।
क्राइम को, एक्सीडेंट नहीं, क्राइम को,
अब ये कहा गया कि जान के जीप चढ़ाई गई है, तो 120 बी के मुकदमे के तहत यह जांच के बाद सिद्ध होगा कि वो जान के चढ़ाई गई या अपने आप या गलती से चढ़ी, ठीक है, ये जांच में प्रूव हो जाएगा। मगर जिसको घेर के मारा गया इसमें तो किंतु परंतु है ही नहीं। इसमें भी कोई ये संभावना है कि बाई चांस वो फंस गया और बाई चांस लाठियां पड़ गई और बाई चांस वो मर गए, वो तो सरेआम हत्या है।
और उसमें बाई चांस है।
और यहां तक कहा गया, ना ना सुनिए ना, सुनिए, नहीं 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 मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं आगे की बात तो सुनिए।
नहीं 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 का जीप नहीं नहीं सर, कौन सी गाड़ी थी? थार, उसमें बाई चांस है। आप पीछे से चढ़ा रहे हैं लोगों पर।
टिकैत जी तो ये बोले कि जिन लोगों ने लाठी से पीट के मारे गए उन पे हत्या का मुकदमा नहीं चलना चाहिए। इसका जवाब दीजिए ना, आप इतना डिस्क्रिमिनेशन कैसे कर सकते हैं? हत्या हत्या है, दोनों तरफ से मुकदमा चलना चाहिए।
आप क्यों नहीं गए? आप लोग किसानों के घर क्यों नहीं गए?
दोनों, हमने सबको समान रूप से दिया, ये तो गए भी नहीं, दिया भी नहीं।
ब्रजेश जी कहाँ गए थे? ब्रजेश जी किनके घर गए थे जिनकी बाद में हत्या की गई थी?
जी मानी हुई बात है, चूंकि उनके यहां तो किसी ने नाम तक नहीं लिया तो इसलिए हम लोग गए। और जहां तक ये बात है तो ये लोग जब आए तो एक और बात समझिए भैया, लखीमपुर की इतनी दौड़ चल रही थी, इतनी दौड़ चल रही थी पंजाब से कि मुख्यमंत्री अलग आएंगे और उनके अध्यक्ष अलग आएंगे। इसका क्या मतलब था? इसका मतलब वहां लखीमपुर के किसानों से हमदर्दी नहीं है, उनके ऊपर राजनीति करने का उद्देश्य है।
नहीं मर
वरना अगर पार्टी है, और सुनिए, उधर प्रियंका गांधी अलग जाएंगी, राहुल गांधी जी अलग, भाई एक पार्टी के चार चार लोग जा रहे हैं, एक ही प्रांत के दो नेता अलग अलग जा रहे हैं, एक हवाई जहाज से जा रहा है और एक by road, Sidhu by road जा रहे हैं, चन्नी हवाई जहाज से जा रहे हैं।
और आप लोग सबको,
ये क्या है भाई?
और आप लोग हर जगह रोक रहे थे, अरेस्ट कर रहे थे सबको खाली।
हाँ, वो जो आपने बात कही उसका कारण जानते क्या है? ए, ये राहुल जी और प्रियंका जी के पास सिक्योरिटी कौन सी है? जेड प्लस नहीं है, Z plus with A S L. A S L का मतलब होता है एडवांस सिक्योरिटी लाइजनिंग। ये एसपीजी के बाद सबसे वो जो और देश के गृह मंत्री के पास है, देश के रक्षा मंत्री के पास है, वो जहां जाएंगे तो पहले रूट को सैनिटाइज करते हैं, जहां जाना है उस जगह को देखते हैं और उसके बाद सिक्योरिटी फोर्सेस उनको वहां लेके जाते हैं। आप बगैर प्रोग्राम के अगर आप जाना चाहते हैं तो जेड प्लस प्लस एसएल में मूव नहीं कर सकते। अब आप खुद नियम तोड़ते हैं, फिर कहते हैं सिक्योरिटी क्यों हटा दी गई?
ये तो ये सर, ये तो चुटकुला हो गया सर। आप उनकी सुरक्षा के लिए उनको बंदी बना रहे थे।
अरे चुटकुला क्यों? अच्छा ये बताइए, मैंने तो सही बोला ना, वो कहते हैं हमें जरूरत नहीं है।
अरे अरे जब नेता को जाना है तो जाना है, वो आपकी फिर सिक्योरिटी इंश्योर करना आपका काम है।
अरे मैंने आपसे कहा ना, अगर आप जाएंगे तो ना ना बंदी, अरे सुनिए भाई, आपको ये पता नहीं है, एएसएल वाला जहां जाएगा एक एक थाने को खबर होगी, तो आपको वेल इन एडवांस बताना पड़ेगा, वहां पुलिस का बंदोबस्त होगा, ऐसे नहीं कि हवा में चल दिए।
आप बंदी बना देंगे, फिर वो झाड़ू करते हुए वीडियो निकालेंगे। अच्छा सर ये बताइए, सौ सीटों पर इनको फायदा पहुंचाएंगे आप?
हम
कितनी सीटों पर फायदा पहुंचाएंगे?
अरे ये इनको तो
जहां जहां आप लड़ेंगे सर इन्हीं को फायदा होगा ना, मुस्लिम वोट बटेगा।
कहाँ कहाँ हमसे कुछ फायदा नहीं हो रहा इनको।
बल्कि हम इनको नुकसान पहुंचा रहे हैं। बिहार में अगर सुनिए, बिहार में अगर आरजेडी के लोग हमारी बात मान लेते तो आज वो मुख्यमंत्री होते तेजस्वी।
कैसे?
नहीं माने हमारी बात को। हम, हम तो कई मरतबा प्रयास किए, कोशिश किए, मगर नहीं माने।
यहाँ अखिलेश जी बात कर रहे हैं क्या? बार बार कहा जा रहा है कि राजभर जी के जरिए, क्योंकि आपने पहले उनके साथ अलायंस किया था, राजभर जी के साथ आपको कोई पैगाम आया तो बता दीजिए सर।
नहीं नहीं नहीं, देखिए, देखिए ना हमसे कोई को, कोई लव लेटर नहीं आया, कोई पैगाम नहीं आया, कोई, कोई कुछ नहीं, मुझे बोले जा रहे हैं।
कोई लव लेटर नहीं है। इस लैला का कोई मजनू बनने को तैयार नहीं है।
नहीं, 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 कोई, मुझे इसकी कोई फिक्र नहीं है, मुझे इसकी कोई फिक्र नहीं है। ये उत्तर प्रदेश की जनता देख रही है और उत्तर प्रदेश जनता फैसला करेगी। हम ये बता रहे हैं कि आप यादव जो है नौ परसेंट हैं और दो दो मरतबा मुख्यमंत्री बन गए।
बार बार डरा रहे हैं सर, अब आप यादव के नाम पर डरा रहे हैं मुसलमानों को।
नहीं, डरा नहीं रहे, नहीं डरा, डरा नहीं रहे, हकीकत बयान कर रहे हैं। उन्नीस परसेंट को आप क्या करेंगे? हम क्या कोई बैंड बाजा की पार्टी है मुसलमान के हारमोनियम लेके वाह वाह करें और आपका तारीफ करें, थाली बजाए और घर में बैठ जाए?
सर, पर मुस्लिम वोटर, मुस्लिम वोटर देखेगा ना सर कि कौन मोदी योगी को हरा सकता है।
अरे आप सुनिए मैडम,
जब आप पिछली बार सैंतीस सीट पर लड़े, इस बार आप सौ पर लड़िएगा, जब आप, आप मुख्यमंत्री नहीं दे सकते तो आपको क्यों वोट देगा?
अच्छा ये, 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 ए, एक, ए, एक मिनट, ए, एक, एक मिनट, दो हजार, नहीं, नहीं, दो हजार उन्नीस में हम तो हम नहीं लड़े, बीएसपी और सपा मिलकर लड़े, सेवेंटी फाइव परसेंट मुस्लिम वोट मिला और बीजेपी को सेवेंटी फाइव हिंदू वोट मिला। आप सिर्फ पंद्रह सीट जीत पाए, हमारी वजह से हार गए क्या आप? अखिलेश यादव के ती-, परिवार के तीन तीन लोग हार गए, हमारी वजह से हार गए। इनमें इतनी अकल नहीं है कि हार रहे अपनी वजह से और जीतते हैं तो नेता की वजह से जीते, हारे तो मुस्लिम वोट नहीं दिया। हम मुसलमानों से कह रहे हैं कि भैया आप कब तक ये हार जीत में लगे रहेंगे, अपनी लीडरशिप को डेवलप करिए। आपका बार्गेनिंग पावर क्या है पॉलिटिक्स में? आपका कुछ है ही नहीं। आज उत्तर प्रदेश में मुस्लिम वोट की कोई अहमियत नहीं है, मैं बता रहा हूं आपको। वोट की अहमियत कब होगी? जब ये अपनी इंडिपेंडेंट पॉलिटिकल लीडरशिप को बनाएंगे। अरे डर डर कर, डर, क्या डर डर के रहेंगे?
और आप मसीहा हैं उनके।
नहीं, मैं बिल्कुल मसीहा नहीं हूं, मैं बिल्कुल मसीहा नहीं हूं।
हाँ, तो बस आप ही कह रहे हैं ना इनका कोई लीडरशिप नहीं है, आप मसीहा आए हैं हैदराबाद से।
मैं, मैं नहीं, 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 बिल-, मैं वो तो वो, मैं तो वही कह रहा हूं ना कि मैं वहां पर अपनी मकबूलियत में इजाफा करने नहीं आया हूं। मैं ये चाहता हूं कि जिस तरह हर समाज ने अपनी लीडरशिप बना ली, उस तरह मुस्लिम समाज अपनी लीडरशिप बनाए, पॉलिटिकल लीडरशिप बनाए।
हम्म, तो उन्नीस परसेंट पे आप कैसे जीत जाइएगा?
अरे छह, अ, नौ परसेंट, नहीं, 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 नौ परसेंट यादव की लीडरशिप है, बागेल की लीडरशिप है, कुर्मियों की लीडरशिप है, जाट की लीडरशिप है।
बाकी चाहिए ना,
अब तो जा-, अब तो कह रहे हैं कि डिप्टी सीएम अखिलेश जाट को बना देंगे। क्या बात है, उन्नीस परसेंट को नहीं बनाएंगे आप? यही तो हम कह रहे हैं ना।
तो किसी को तो साथ लेके जाना पड़ेगा ना। अब आपसे कोई साथ हाथ मिलाए तब ना।
अरे आ, म-, अरे मैडम, बहुत से लोग हाथ मिलाएंगे, बहुत, अरे आप देखते जाइए।
कौन? कुछ हम लोगों को संकेत दीजिए किससे बातचीत हो रही है।
नहीं, जब हो जाएगा आपको बता देंगे। अभी आइए तो इतना जल्दी
तो सौ सीटों पर लड़ेंगे या पूरी सीटों पर?
नहीं।
क्योंकि देखिए नहीं सर, एक, एक, एक बहुत सीरियस क्वेश्चन है।
स-, देखिए, ह-, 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 हमने
अगर आपको योगी को चुनौती देनी है तो मुस्लिम मतदाता ये देखता है कि मैं ऐसे व्यक्ति को वोट दूं जो योगी का को हरा सके। जब आपकी सरकार नहीं बनते हुए देखेंगे तो आपकी लोकप्रियता में आके ताली खूब बजाएंगे। आप अच्छे अच्छे भाषण देते हैं बैरिस्टर साहब, खूब ताली बजाएंगे, वोट देते समय सोचेंगे अखिलेश को दे दूं।
मैडम, मैडम सुनिए, मैं नहीं, तो आ, आप ये समझ रहे हैं कि जो हिंदू भाई हमारा है, जो यादव है, जो वो नहीं हराएगा योगी को, हम ही हराएंगे। हम ठेका लेकर रखे क्या? बताइए, वो लोग क्या करेंगे? वो लोग इंतजार करेंगे कब तक हमको ले जाकर सामने पेश करके आप दिखाएंगे, डराएंगे?
आपने ध्रुवीकरण का काम ओवैसी जी को आउटसोर्स कर दिया है।
देखिए, ओवैसी जी जो काम कर रहे हैं ये तो वो लोग बहुत पहले कर चुके हैं। अभी आपने जो बोला ना लैला मजनू, मैं उसी से बात शुरू करता हूँ। हकीकत क्या है कि यहाँ कई मजनू खड़े हो गए हैं। एक है मजनू वो जो मतलब मुस्लिमों की स्थिति लैला की तरह हो गई है। एक मजनू है समाजवादी पार्टी जो क्या कहती है, अरे मेरा कारनामा तो देख, मैंने गोली चलवाई थी। दूसरी कांग्रेस पार्टी, वो क्या कहती है, अरे मैं तेरा आशिक पुराना वो तो देख। और अब एक ये आ गए कहते मेरा खानदानी घराना तो देख। तो समस्या तो ये है कि इन लोगों में आपस में एक कंपटीशन चल रहा है। हम तो कुछ भी नहीं कह रहे हैं, हम तो विकास की बात करते हैं और आप मोहतरमे मजलिस मुहाफिज इत्तेहादुल मुसलमीन आकर कहते हैं कि साहब सब बिरादरियों का नेता है तो मुस्लिमों का क्यों नहीं होना चाहिए। ये एग्जैक्टली वही है जो सौ साल पहले हुआ था। 1920 में जिन्ना ने यही कहा था कि भाई क्यों तिलक, गोखले, गांधी, नेहरू की कांग्रेस के साथ रहोगे, अब अपने साथ आ जाओ। वो आज कह रहे हैं क्यों मुलायम, मायावती, कांग्रेस, राहुल इनके साथ रहोगे, अपने साथ आ जाओ। तो ये तो आपस में कंपटीशन है, इसका हमसे कोई लेना देना नहीं।
जिन्ना परस्त हैं आप, मुसलमानों की पॉलिटिक्स करते हैं, आप बीजेपी की बी टीम हैं, योगी जी कहते हैं आप समाजवादी पार्टी के एजेंट हैं। जवाब दीजिए सर।
मैं आज सुबह में देखा कि सुप्रीम कोर्ट में यूपी सरकार ने कहा कि उत्तर प्रदेश में जो गंदी हवा आ रही है उसकी वजह पाकिस्तान है। तो अब क्या बोल सकते हैं? वो सरकार ये कह रही है कि पाकिस्तान से पोल्यूशन हो रहा है तो सीजीआई ने ऑब्जर्व किया कि क्या मैं यहाँ बैठकर पाकिस्तान के इंडस्ट्रीज को बैन करूं। तो ये हम अकेले नहीं है, सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच चुकी हैं कि पाकिस्तान से पोल्यूशन हो रहा है यूपी में, ये आपके यूपी सरकार ने कहा। तो हर चीज़ में जिन्ना नज़र आता है। जिन्ना की ज़रूरत नहीं है, गन्ने की कीमत की ज़रूरत है, जो उस पर बात नहीं करते। अब रहा सवाल कि हमने तो कभी जिन्ना का नाम लिया ही भी नहीं, ना हम ख्वाब में भी सोचते। अगर आप रिकॉर्ड निकाल कर देखेंगे तो जितना नाम जिन्ना का समाजवादी और बीजेपी ने लिया, हम तो नहीं लिए। मगर ये जिन्ना की बात क्यों करते, हमको समझ में नहीं आता।
नहीं, अखिलेश यादव ने छेड़ा इस बार।
मैं बिल्कुल सही कह रहा हूँ।
नहीं तो, तो वो मुस्लिम्स के एक कॉन्फ्रेंस में थे, ये समझते हैं ना वो कि जिन्ना का नाम लेंगे तो वो हमारी तरफ आएंगे।
ना ना ना, नहीं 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 नहीं, वो उनकी अगर ऐसा उन्होंने सोचकर बोला तो बिल्कुल गलत है।
क्यों पाकिस्तान परस्त समझते हैं, जिन्ना परस्त समझते, समझते हैं नेताओं?
मुसलमान को, भारत के मुसलमान को जिन्ना से क्या करना है?
हमने तो रिजेक्ट किया, हम तो इंडियन बाय बर्थ भी हैं और बाय चॉइस भी हैं, तो जिन्ना से हमको क्या करना है?
हम्म।
जिन्ना को जो मानने वाले थे वो चले गए पाकिस्तान को, जो भारत की खूबसूरती को मानते थे, डाइवर्सिटी को मानते थे, प्लुरलिज्म को मानते थे। और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने जो दिल्ली के जामा मस्जिद की सीढ़ियों पर खड़े होकर मुसलमानों से कहा था कि तुम हिजरत के मुक़द्दस नाम पर फ़रार की ज़िंदगी मत गुजारो और तुम्हारी आवाज़ के बगैर इस मुल्क में फैसले अधूरे रहेंगे। उन तारीख़ी जुमले थे उनके जो सरकार की तरफ से उन्होंने कहा था। तो हमने
आप बस उन्नीस फीसदी पे ही सेंटर्ड रहेंगे। ये अगर कहें हिंदुओं की बात तो गलत है, आप उन्नीस फीसदी और उनका कोई नेता है नहीं है, मैं ही नेता हूं बोले तो ठीक बात है।
नहीं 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 देखिए ऐसा है ना कि सबसे बड़ा बेहतरीन काम जो बाबा ने किया उत्तर प्रदेश में वो ये किया कि बाबा मुख्यमंत्री है ना वो, तो बाबा ने ये काम किया कि मोदी अमित शाह ने सबको हिंदू बना दिया था, तो बाबा ने साढ़े चार साल में ठाकुरवाद ठाकुरवाद इतना किया कि अब उनका डिप्टी चीफ मिनिस्टर बोलता है कि मैं मौर्य हूँ, एक डिप्टी चीफ चीफ मिनिस्टर कहता है मैं ब्राह्मण हूँ, और मोदी जी बाघेल को मिनिस्टर बनाते हैं, अनुप्रिया को कुर्मी का बनाते हैं, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है।
बाबा कौन? हम्म।
ये बात बिल्कुल सच है कि रियलिटी है उत्तर प्रदेश हो या भारत की पॉलिटिक्स की।
पर फर्क क्या है? मैं आ रही हूँ सर आपके पास, फर्क क्या है? ये भी कोई भ्रम नहीं देना चाहते, ये भी किसी मुस्लिम को वहां पर ना टिकट देते हैं ना मंत्री बनाते हैं।
हम तो देते हैं।
मोहसिन रजा को लेकिन बना दिया है इन्होंने।
हाँ बना है ना वो।
पर, पर आप तो, आप, आप तो सिंगुलर पॉलिटिक्स करते हैं, आप तो कहते हैं उन्नीस फीसदी का ही मुझे रिप्रेजेंटेशन करना है।
नहीं नहीं नहीं, नहीं इसीलिए हम आ, ये कह रहे हैं कि जो कमज़ोर है उससे इंसाफ होना ना, ताकतवर से इंसाफ की बात नहीं करेंगे आप, जो कमज़ोर है उसको उठाना पड़ेगा। और हकीकत है उत्तर प्रदेश में अगर आप सोशल एजुकेशनल इकोनॉमिक इंडिकेटर्स देखेंगे तो सबसे कम उत्तर प्रदेश के मुसलमानों के हैं। बिल्कुल सच है, ये तो गवर्नमेंट का डेटा कह रहा है, मैं नहीं कह रहा हूँ।
यूपी में ठाकुरवाद का वो चना फेंक रहे हैं कि आप लोग ठाकुरवाद की वजह से पूरे-
आ, दोनों बातों का जवाब देता हूं। देखिए, जिन्ना का नाम हमने नहीं लिया था, अखिलेश जी ने लिया था। अयोध्या राइजिंग किताब सलमान खुर्शीद जी ने लिखी, हमने नहीं लिखी।
लपका किसने? लपका किसने जिन्ना को?
नहीं नहीं, लपका अब लीजिए, आप ये बात कहेंगे, लपकने की बात नहीं, उछाला किसने पहले ये तो बताइए ना। अब दूसरी बात मैं बताता हूं। इसके अलावा हिंदुत्व में भाषण राहुल गांधी ने दिया, हमने नहीं दिया, और इन्होंने सही कहा, ये नहीं बोलते हैं। कारण क्या है ना, ये तो साक्षात मूर्तिमान स्वरूप है ना, तो इन्हें बोलने की जरूरत नहीं है, ये तो करके दिखाते हैं। इसलिए मैं तो कहूंगा कि समाजवादी पार्टी इनकी भी टीम है, क्योंकि जो ये चाहते हैं, जो इनके दिल में है, वो लोग सिर्फ बोल के रह जाते हैं। हाँ, अब ये बात इन्होंने इन्होंने जात की बात कही तो मैं ये भी कहना चाहता हूं, जात नहीं नहीं, ये ये तो मूर्तिमान स्वरूप है साक्षात, इसमें कोई उन्नीस बीस ही नहीं है।
कैसे इनके, इनके दिल में जिन्ना? सर एक सेकंड, एक सेकंड, इनके दिल में जिन्ना है?
अब दूसरी बात मैं कहता हूं, आपने जात की बात कही, देखिए यही मैं कहना चाहूंगा, एक बहुत अजीब बात है, जब हिंदू समाज की बात आए तो ब्राह्मण, ठाकुर, दलित, यादव, जाट, कुर्मी सब हो जाते हैं। भाई वहां क्यों नहीं होता? आप कभी बताइए कि ये शिया, ये सुन्नी, ये देवबंदी, ये बरेलवी, ये अहले हदीस और ये तुर्क, ये बहना, ये गद्दी, ये घोसी, ये पसमंदा, ये तो नहीं होता है। यही तरीका है कि एक में तो जात दिखाते रहो और बाकी में, जबकि मैं एक और बात कहूंगा पूरे अदब के साथ, विद्वान आदमी है ये, एक मुसलमानों का फिरका बताएं जिसने दूसरे के खिलाफ फतवा ना जारी कर रखा हो कि एंटी इस्लामिक है। और दुनिया भर में, भारत में ही नहीं, दुनिया भर में लड़ाई एक दूसरे के खिलाफ ना लड़ रहे हो, मगर यहां पर सब मुत्तहिद हो जाते हैं और हम लोग भी इसमें आ जाते हैं। हाँ साहब सब एक है। जैसे मैं तो लखनऊ के रहने वाला हूं साहब, बचपन में मैंने हिंदू मुस्लिम दंगे नहीं देखे, शिया सुन्नी दंगे देखे थे, मगर ये चीज कहीं सामने नहीं आती है। इसलिए ये भी एक षड्यंत्र है कि हिंदू समाज को वर्ग, जाति और उसमें विभाजित करके रखिए, और अगर आप जातियों में विभाजित करें तो वो सोशल, वो सोशली एक बड़ा अच्छा काम है।
प्रधानमंत्री का एक डायलॉग आपको याद दिलाऊं, अभी जो नया मंत्रिमंडल विस्तार हुआ, प्रधानमंत्री ने खुद कहा कि हमने दलितों को जगह दी है, देखिए उनका सम्मान हम पार्लियामेंट में कर रहे थे, विपक्ष को स्वीकार नहीं है।
और जैसे ही ना ना नहीं, मैं ये कह रहा हूं, मैं इसी बिंदु पे आ रहा हूं, अरे भाई मैं उसी पे आ रहा हूं, उसी पे आ रहा हूं, अरे मैं उसी पे आ रहा हूं, नहीं नहीं मैं उसी पे आ रहा हूं, मगर मगर जब आप सारी जातियों को साथ में लेके एक यूनिट, एक छत्र के नीचे आ जाए, वो से, वो सांप्रदायिकता है।
अब तो आपने भी वही दाना डालना शुरू कर दिया है सर। अजय मिश्रा टेनी आपके इतनी बड़ी मजबूरी क्यों बन गए हैं सर, बताइए? ब्राह्मण मंत्री बनाया, यही मजबूरी है ना। अब उनको हटाने में डर रहे हैं कि इकलौता बनाया था। क्यों पंडित जी सही नहीं बोल रहे?
नहीं नहीं देखिए, जहां तक वो विषय कोर्ट में विचाराधीन है तो वो तकनीकी आधार के ऊपर तय होगा, जो भी तय होगा उसके ऊपर हम लोग बात करेंगे। और जहां तक हम लोगों की जात की बात करते हैं तो मैं तो ये कहना चाहूंगा, ये एम वाई कॉम्बिनेशन क्या था ये बताइए। चार जातियों को जूते मारने वाली किसकी वो थी? बिहार में भूरा बाल निकाल रहा हूं, भूरा बाल, चार जातियों का नाम अजगर, चार जातियां खा जाएंगी, खाम के एच ए एम, ये सब जुमले किसके हैं? ये आज से तीस चालीस साल पहले से चला आ रहा है। जातियों में विभाजित करो और उसके बाद अपना उल्लू सीधा करो।
आप हिंदुओं को जातियों में बांटकर फायदा लेना चाहते हैं और मुस्लिम के जातियों की बात नहीं करते।
पहले तो मैं सुधांशु साहब से एक गुजारिश करूंगा कि आप अखिलेश यादव, राहुल गांधी एक जगह बैठ जाइए। अगर आप बोले तो इस होटल में रूम बुक करा देता हूँ, डिसाइड कर लीजिए कि मैं क्या हूँ, आप डिसाइड कर लीजिए। उसके बाद आप, आप तमाम मिलकर एक साइन करके बोलिए ये हम सर्टिफाई कर रहे हैं, ये सर्टिफिकेट मैं अपने घर में नहीं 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 नहीं, हम, हम कर देंगे ना, हमारे लिए बोल रहे हैं।
पता है उस कमरे में कौन सी कयामत आएगी, ये सब एक साथ बैठेंगे तो।
चलिए, अच्छा दूसरी बात ये है कि आपने मुसलमानों के बारे में सब सही कहा कि इसमें ज़ातें हैं, कास्ट मैं भी मानता हूँ, मगर ये बताइए कि अगर वो कास्ट को आप ले लेंगे तो उसका पॉलिटिकल एम्पावरमेंट क्या है? क्या कोई उसका नेता है? भाई ब्राह्मण समाज का आपने अभी एग्जाम्पल दिया, आपके यूनियन मिनिस्टर हैं, गाड़ी उनकी, बेटा उनका, चार को मारता है, मर मंत्री है, क्यों नहीं हटा रहे? क्योंकि उनके वोट चाहिए। आपने खुद कैबिनेट एक्सपेंशन में किया, प्राइम, प्राइम मिनिस्टर ने खड़े होकर पार्लियामेंट में कहा कि हमने ओबीसी समाज के लोगों को मिनिस्टर बनाया।
प्राइम मिनिस्टर खुद करते हैं। तो हम तो वही कह रहे हैं ना कि पॉलिटिकल एम्पावरमेंट मुसलमानों का होना चाहिए। और ये रियलिटी है, मुसलमानों में डाइवर्सिटी है, मुसलमानों में अंसारी है, मुसलमानों में कुरैशी है, मुसलमानों में मुस्लिम गुज्जर भी है, सैफी भी है, बहुत से सैयद हैं, पठान हैं, बहुत सी बरादरियां हैं, मगर एक चीज़ जो उनमें नहीं है वो पॉलिटिकल एम्पावरमेंट नहीं है। और इसी वजह से हम पीछे हो रहे हैं। आपने सही कहा, M Y combination, M Y combination में खाली वाई को फायदा हुआ, और आपके पास, आप तो साढ़े चार साल में मुख्यमंत्री ने सिर्फ ठाकुरवाद किया, इसीलिए बीजेपी परेशान है, दर्द सर का शिकार बीजेपी है कि अब कैसे करें कि हम कैसे ठाकुरवाद के टैग को निकालें। और आपने भी ऐसा जुमला बोल दिया, वो बेचारे नोटिस ही नहीं किया आपने, पंडित जी कह दिया उनको।
पर यह बताइए कि आपका खेल भी तो समझ में आ रहा है सर, मुस्लिम दलित कॉम्बिनेशन आप चाहते हैं, अंबेडकर की पार्टी से वहां पर स-, अ, स-, अ, महाराष्ट्र में आपने गठबंधन किया, वहां से लेकर अब तक आप भी छोटी पार्टी है राजभर साहब के साथ, आप भी तो एक, एक स्ट्रैटेजी से चल रहे हैं ना।
नहीं, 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 जा, नहीं, नहीं, जाहिर है मैडम, आपका शुक्रिया, आपने हम स्ट्रेटेजी की बात की, मगर जहाँ तक दलित समाज की बात है, अब बताइए थोड़े दिन पहले क्या हुआ, मर्डर हो गया एक परिवार का, दो दो मर्डर हो गए, कितने मर्डर होते हैं यूपी में, दलित समाज पे जुल्म हो रहा है, ये तो बात बिल्कुल सच है। अच्छा, और एक देखिए, जुल्म जब होता है ना, एक गुप्ता साहब मर गए गोरखपुर पुलिस कस्टडी में, तो फौरन मुख्यमंत्री दौड़े, अखिलेश दौड़े, मुख्यमंत्री ने कहा पचास लाख नौकरी, अखिलेश ने इक्कीस लाख का चेक दे दिया। वही एक आ, उत्तर प्रदेश कासगंज में अल्ताफ मारा गया पुलिस कस्टडी में, कोई पूछता नहीं है। फैसल उन्नाव मारा गया, कोई पूछता नहीं है। तो एट्रॉसिटीज में भी अगर आप डिस्क्रिमिनेशन करेंगे तो फिर ये तो रियलिटी बता रहा हूं मैं आपको, इसमें गलत क्या कह रहा हूं मैं।
अट्रॉसिटीज में भी आप लोग हिंदू मुस्लिम करते हैं।
देखिए, जहां तक एट्रोसिटीज़ की बात है, हम किसी भी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं करते। मैं तो एक सिंपल सी बात कहना चाहूँगा, इनके नज़रिए में हमेशा आता है। पहले तो एक बात क्लियर कर दूं, इन्होंने हमारे मुख्यमंत्री जी के लिए कहा कि भाई वो ठाकुर हैं। मान्यवर, जिसको हिंदू धर्म की परंपरा को पता हो कि जो व्यक्ति संत हो जाता है वह व्यक्ति अपना पूरा परिवार, जात तो छोड़िए, परिवार छोड़ देते, अपना पिंड दान कर दिया जाता है, नाम बदल दिया जाता है। इसीलिए योगी जी अपने शपथ पत्र में अपने पिता का नाम नहीं लिखते, अपने गुरु महंत अवैद्यनाथ का नाम लिखते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ परंपरा है, जात न पूछो साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान, मोल करो तलवार का, धरी रहे दो म्यान। अब मैं दूसरी बात पे आता हूं। देखिए, इनका तो अपना एक चश्मा है, एक नजरिया है, जैसी नजर है वैसा नजरिया है, इसलिए इनको तो यह भी नजर आता है, ये कोई आज की बात थोड़ी है कि मुस्लिमों पे अत्याचार ज्यादा हो रहा है, उनके ऊपर कार्रवाई ज्यादा हो रही है। ये जब पोटा आया था तब भी यही कहा गया था। चलिए, पोटा लाए हम थे, हटाया था कांग्रेस ने। अरे टाडा याद करिए, लाए राजीव गांधी और हटाया गया नरसिम्हा राव के जमाने में। किस लिए? मुस्लिम ज्यादा शिकार हो रहे हैं। ये मुस्लिमों के अंदर जो एक विक्टिम कार्ड खेलने का जो तरीका है, उसने मुस्लिम समाज का बहुत अहित किया। क्यों? अब मैं ये भी बताता हूं। हमारी सरकार आने से पहले उत्तर प्रदेश में पूर्वांचल का इलाका देखिए तो कौन से नाम जाने जाते थे? अतीक अहमद, मुख्तार अंसारी, अबू सलेम, छोटा शकील।
अब तो वो नाम नहीं दिखते। और मैं कहता हूं ये तब से नाम दिखने लगे जब से देश सेकुलर हो गया। जब ये देश सेकुलर नहीं था 1976 से पहले इसी उत्तर प्रदेश में बदायूं का रहने वाला शकील बदायूनी एक भजन लिखता था, लखनऊ का नौशाद अली उसको संगीत देता था और मोहम्मद रफी गाता था। और भजन क्या था? मन तरपत हरि दर्शन को आज मोर तेरे बिन बिगड़े सगरे काज। इसी उत्तर प्रदेश में मजरूह सुल्तानपुरी होते थे, जोश मलिहाबादी होते थे, अकबर इलाहाबादी होते थे, कैफी आजमी होते थे। मगर जब से सेकुलर हो गया, अबू सलेम छोटा शकील, मुख्तार अंसारी, अतीक अहमद होने लगे, प्रॉब्लम वहां पे।
और ये वाले नाम आपको बहुत पसंद है, वहां शहाबुद्दीन से लेकर यहाँ पर यूपी में।
नहीं नहीं, इनकी पार्टी में जो 100 एमएलए हैं, क्रिमिनल केसेस उन पर हैं, दूध के धुले हुए हैं। 100 एमएलए के ऊपर क्रिमिनल केसेस हैं, क्या बात कर रहे हैं ये? 100 एमएलए के ऊपर क्रिमिनल केस हैं, जब नहीं दिखा गया क्या? वो क्या लोकप्रिय नेता है और ये तमाम के तमाम बाहुबली हैं? 100 केसेस क्रिमिनल केसेस हैं, एक से एक केस है उनके ऊपर।
सर, लंदन में पढ़ा हुआ बैरिस्टर आज बाहुबलियों को डिफेंड कर रहा है, पॉलिटिक्स की मजबूरी है क्या?
नहीं डिफेंड नहीं, नहीं, नहीं डिफेंड, देखिए डिफेंड नहीं कर रहा हूं मैं, ये कह रहा हूं कि जब संविधान के तहत अगर आप उनको कन्विक्शन दिला दीजिए, नहीं लड़ेंगे इलेक्शन, नहीं लड़ेंगे इलेक्शन, कौन बोल रहा है? मगर अगर आप ये कह रहे हैं कि आपकी पार्टी में 100 एमएलएज हैं जिन पर क्रिमिनल चार्जेस हैं, अच्छा ये पूछिए उनसे, 77 केसेस मुजफ्फरनगर राइट्स के विड्रॉ कर लिया आपने, क्यों विड्रॉ करे भाई? और रहा सवाल टाडा का, क्या कन्विक्शन रेट था टाडा का? Not even two, two three percent. POTA का क्या कन्विक्शन रेट था? Not even two three percent. आप कानून तो इस्तेमाल कर रहे हैं ना, मगर उसका कन्विक्शन रेट का। अच्छा और एक बात, ये आपका टेनी साहब, आपने घर क्यों नहीं तुड़ाया उनका? बुलडोजर क्यों नहीं लगाया उसको? अगर वही कोई करता है, बाबा बोलते बुलडोजर लगा दूंगा, इनका क्यों नहीं लगाया? क्योंकि वो बड़ी बरादरी के हैं, उनका वोट चाहिए, तो घर को छोड़िए, उनका बेटा तो टहल रहा था, वीडियो निकला तो सुप्रीम कोर्ट ने सो मोटो लेकर उसको भिजा दिया। ये तो ये आप करेंगे तो सब चीज सही है, और कोई हम बोल रहे हैं कि भाई ये आप कर रहे हैं तो कोई गलत नहीं है। अच्छा ये बताइए, गोडसे की तारीफ मैंने की, हेमंत करकरे को बदुआ मैंने दी, आपके पास है ना, किसने किया? और आप सब भूल जाते हैं इन बातों को।
सैया भय कोतवाल सारे केस वापस ले लिए।
आपने अच्छी शब्द बोल दिया, सैया भाई कोतवाल। जानते हैं कहाँ पे हुए थे जाके कोतवाल? अभी जहां इन्होंने बात शुरू की वहीं से। आपने तो कहा कि ये तरफदारी कर रहे हैं। मुख्तार अंसारी पे मुकदमा दर्ज हुआ यहाँ, और जहां पे कहां पे उनको सैया कोतवाल नजर आए? पंजाब में महफूज मुकाम पर जलवा अफरोज थे, या यूं कहूं शुद्ध हिंदी में पंजाब की कांग्रेस सरकार के स्नेहपूर्ण सानिध्य में स्वास्थ्य लाभ कर रहे थे। अब बताइए कौन बी टीम है, कौन ए टीम है? दोनों में गजब की जुगलबंदी है।
अरे ये समझ नहीं आ रहा है, हैदराबाद की बिरयानी, अवध की बिरयानी, कौन सी बिरयानी अच्छी है?
वो अब मैं, अब मैं इस पे आ रहा हूं, अब इस पे भी आ रहा हूं। देखिए ऐसा है कि जो लखीमपुर की घटना हुई वो बहुत दुखद थी, परंतु मैं कहना चाहूंगा कि वहां 4 नहीं 8 लोगों की हत्या हुई थी। 4 लोगों की कुचल कर हत्या हुई और 8 लोगों को घेर कर पीट पीट कर मार दिया गया।
और जब हम संवेदनशीलता से बात करेंगे तो सारी हत्याएं एक समान हैं और सबके ऊपर एक समान कार्रवाई होनी चाहिए। परंतु यहां समस्या क्या है कि उसमें भी देखा जाता है कि ये वाली हत्या के बारे में बोलने में लाभ है, अमुक हत्या के बारे में बोलने में लाभ नहीं है। हमने अगर मुआवजा देने की बात कही तो सबके लिए कही।
हम्म।
मुजफ्फरनगर का जो इन्होंने केस कहा, मुजफ्फरनगर तो बड़ा यूनिक केस था। याद करिए, एक लाइन बोल दूं, अखिलेश जी की सरकार के समय में इन्होंने जितने लोगों पे रासुका लगाई थी, कोर्ट में कोई सस्टेन नहीं कर पाए, वो अलग बात है।
आपको भी सर नाम, नाम पता होगा ठीक हाँ।
इन्होंने कहा हम एक समुदाय के केसेस विड्रॉ करेंगे, हाई कोर्ट से फटकार लगी इसलिए रुक गए। ऐसा कोई सरकार करती है कि कोई सांप्रदायिक दंगा हुआ तो हम एक कम्युनिटी के केसेस विड्रॉ करेंगे? तो उस ढंग का जो आपने कार्य किया था वो और कुछ नहीं था, वो आपके दिल में था, वो कह रहे थे, इसलिए जुगलबंदी इन दोनों में है और आरोप जो है दूसरों पे लगाते हैं।
कभी आपका दिल आएगा कि आप उन लोगों के घर जाएं जिनको वहां पर, जिनकी लिंचिंग हुई थी ना सर, उनको दिन दहाड़े उस घटना के बाद वहां पर पीट पीट कर मारा गया था, उन परिवारों का दर्द क्यों नहीं दर्द लगता है ओवैसी जी को? आपको तो नाम भी नहीं याद होगा सर।
अखलाक के घर को कौन गए थे? आप गए थे, मैं गया था, मैं गया था अखलाक घर को।
यही तो मैं कह रही हूं, आप मेरे ही बात को प्रूव कर रहे हैं।
नहीं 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 सुनिए, नहीं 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 सुनिए, नहीं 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 सुनिए, अरे और, और, और एक और एक बात, ये बोल रहे हैं कि और लखीमपुर में इतने लोग मारे गए, सुप्रीम कोर्ट जाकर कहिए बात ये।
आप अखलाक के घर जाएंगे, आप ऐसे नाम गिन कर रखेंगे।
सुप्रीम कोर्ट में तो आपने तो आपको मानना पड़ा कि आप गलती किए।
नहीं, आप मेरे पहले मेरे सवाल का जवाब दीजिए।
आप बोलिए जवाब साहब,
आप अखलाक के घर जाएंगे, आप चार हिंद मुस्लिम नाम यहाँ गिनाएंगे, आप क्यों नहीं उन परिवारों के घर गए? आप इनको आईना दिखाते जिनकी वहां लिंचिंग हुई थी, जिनको हादसे के बाद आप गए थे उनके घर?
किसने कहा नहीं गए थे? बिल्कुल हमारे पार्टी, हमारे पार्टी के लोग गए थे, मुझसे नहीं, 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 नहीं गए थे मत बोलिए, बिल्कुल गए थे, पार्टी के लोग गए, मुलाकात किए, हाथरस में भी गए, हर जगह गए, क्यों नहीं जाएंगे?
किसके किसके घर? ओवैसी जी क्यों नहीं गए थे?
मगर हम आपके बता रहे हैं कि अगर गुप्ता साहब मरते हैं तो एक रवैया, और, और टेनी की गाड़ी से लोग मरते हैं तो एक रवैया, उसका घर बुलडोजर में नहीं आता। सुप्रीम कोर्ट को आपने तो ये नहीं कहा, सुप्रीम कोर्ट को आपने कहा कि हाँ और ये गलती हुई इसकी वजह से, अगर वो गाड़ी नहीं चलाता तो मरते क्यों लोग?
आपका एक मंत्री नहीं गया सर उन किसानों के घर जिनकी जिनकी
नहीं नहीं, ए, ए, एक मिनट, आ, आप, आप ये बताइए, सिख परिवार मारे गए, मुख्यमंत्री चले आते, बुला लेते लखनऊ उनको हेलीकॉप्टर से, आप नहीं बुलाए। आप माइनॉरिटी है ना वो, चलिए मुसलमान माइनॉरिटी से योगी सरकार को मोहब्बत नहीं है, कम से कम उनको बुला लेते उन सिखों को। उसका बेटा जो मरने वाले का बेटा सरहद पर हमारी हिफाजत कर रहा है, बाप कहता है कि बेटा तू सरहद की हिफाजत कर, मैं खेत में यहाँ पर अनाज उगाऊंगा और खिलाऊंगा। आप बताइए, आप मुलाकात भी नहीं करते। अच्छा चलिए वो नहीं मिले, प्रधानमंत्री कम से कम एक फोन कर लेते, राजनाथ जी फोन कर लेते डिफेंस मिनिस्टर कि भाई हम आपके साथ हैं।
ब्रजेश पाठक आपके मंत्री गए थे उनके घर जिनकी बाद में वहां पर पीट कर हत्या की गई थी, लेकिन किसानों के घर नहीं गए सर, कोई नहीं गया।
हाँ देखिए, नहीं नहीं, हम दोनों बातें बताते हैं। वैसे तो अगर बात कही, इन्होंने सिखों की बात कही तो जिसका हाथ काट दिया गया जसबीर, वो तो कुछ नहीं था, उसके लिए किसी ने कोई शब्द बोला?
ना वो सिख था, ना वो दलित था, ना वो किसान था, हाथ काट दिया गया, हाथ काट के लटका दिया गया। इतनी नृशंस हत्या कहीं और हुई होती तो पता नहीं कितना आसमान सर। इसलिए मैं कह रहा हूं कि ये किसी भी चीज को बहुत सेलेक्टिवली देखने का प्रयास करते हैं, हम समान रूप से देखते हैं। और एक और बात मैं कहूंगा, इसे अन्यथा नहीं लेना चाहिए। भीड़ किसी ने गाड़ी ने आकर पीछे कुचला, अगर भाग्य से कोई व्यक्ति देख लेता गाड़ी पीछे से आ रही है तो उसके बाद बचने की संभावना थी, पर अगर भीड़ ने घेर कर आपको लाठी से पीट पीट कर मारा, उसमें तो बचने की कोई संभावना नहीं थी।
आप जस्टिफाई कर रहे हैं क्या?
अब ना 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 ना, ना मैं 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 नहीं नहीं मैं ये कह रहा हूं, ये
एक्सीडेंट को जस्टिफाई कर रहे हैं?
सुधांशु
कहा गया कि ये भीड़, नहीं नहीं मेरी बात सुनिए ना।
क्राइम को, एक्सीडेंट नहीं, क्राइम को,
अब ये कहा गया कि जान के जीप चढ़ाई गई है, तो 120 बी के मुकदमे के तहत यह जांच के बाद सिद्ध होगा कि वो जान के चढ़ाई गई या अपने आप या गलती से चढ़ी, ठीक है, ये जांच में प्रूव हो जाएगा। मगर जिसको घेर के मारा गया इसमें तो किंतु परंतु है ही नहीं। इसमें भी कोई ये संभावना है कि बाई चांस वो फंस गया और बाई चांस लाठियां पड़ गई और बाई चांस वो मर गए, वो तो सरेआम हत्या है।
और उसमें बाई चांस है।
और यहां तक कहा गया, ना ना सुनिए ना, सुनिए, नहीं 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 मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं आगे की बात तो सुनिए।
नहीं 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 का जीप नहीं नहीं सर, कौन सी गाड़ी थी? थार, उसमें बाई चांस है। आप पीछे से चढ़ा रहे हैं लोगों पर,
टिकैत जी तो ये बोले कि जिन लोगों ने लाठी से पीट के मारे गए उन पे हत्या का मुकदमा नहीं चलना चाहिए। इसका जवाब दीजिए ना, आप इतना डिस्क्रिमिनेशन कैसे कर सकते हैं? हत्या हत्या है, दोनों तरफ से मुकदमा चलना चाहिए।
आप क्यों नहीं गए? आप लोग किसानों के घर क्यों नहीं गए?
दोनों, हमने सबको समान रूप से दिया, ये तो गए भी नहीं, दिया भी नहीं।
ब्रजेश जी कहाँ गए थे? ब्रजेश जी किनके घर गए थे जिनकी बाद में हत्या की गई थी?
जी मानी हुई बात है, चूंकि उनके यहां तो किसी ने नाम तक नहीं लिया तो इसलिए हम लोग गए। और जहां तक ये बात है तो ये लोग जब आए तो एक और बात समझिए भैया, लखीमपुर की इतनी दौड़ चल रही थी, इतनी दौड़ चल रही थी पंजाब से कि मुख्यमंत्री अलग आएंगे और उनके अध्यक्ष अलग आएंगे। इसका क्या मतलब था? इसका मतलब वहां लखीमपुर के किसानों से हमदर्दी नहीं है, उनके ऊपर राजनीति करने का उद्देश्य है। वरना अगर पार्टी है, और सुनिए, उधर प्रियंका गांधी अलग जाएंगी, राहुल गांधी जी अलग, भाई एक पार्टी के चार चार लोग जा रहे हैं, एक ही प्रांत के दो नेता अलग अलग जा रहे हैं, एक
नहीं मत
और आप लोग सबको,
हवाई जहाज से जा रहा है और एक by road, Sidhu by road जा रहे हैं, चन्नी हवाई जहाज से जा रहे हैं। ये क्या है भाई?
और आप लोग हर जगह रोक रहे थे, अरेस्ट कर रहे थे सबको खाली।
हाँ, वो जो आपने बात कही उसका कारण जानते क्या है? ए, ये राहुल जी और प्रियंका जी के पास सिक्योरिटी कौन सी है? जेड प्लस नहीं है, Z plus with A S L. A S L का मतलब होता है एडवांस सिक्योरिटी लाइजनिंग। ये एसपीजी के बाद सबसे वो जो और देश के गृह मंत्री के पास है, देश के रक्षा मंत्री के पास है, वो जहां जाएंगे तो पहले रूट को सैनिटाइज करते हैं, जहां जाना है उस जगह को देखते हैं और उसके बाद सिक्योरिटी फोर्सेस उनको वहां लेके जाते हैं। आप बगैर प्रोग्राम के अगर आप जाना चाहते हैं तो जेड प्लस प्लस एसएल में मूव नहीं कर सकते। अब आप खुद नियम तोड़ते हैं, फिर कहते हैं सिक्योरिटी क्यों हटा दी गई?
ये तो ये सर, ये तो चुटकुला हो गया सर। आप उनकी सुरक्षा के लिए उनको बंदी बना रहे थे।
अरे चुटकुला क्यों? अच्छा ये बताइए, मैंने तो सही बोला ना, वो कहते हमें जरूरत नहीं है।
अरे अरे जब नेता को जाना है तो जाना है, वो आपकी फिर सिक्योरिटी इंश्योर करना आपका काम है।
अरे मैंने आपसे कहा ना, अगर आप जाएंगे तो ना ना बंदी, अरे सुनिए भाई, आपको ये पता नहीं है, एएसएल वाला जहां जाएगा एक एक थाने को खबर होगी, तो आपको वेल इन एडवांस बताना पड़ेगा, वहां पुलिस का बंदोबस्त होगा, ऐसे नहीं हवा में चल दिए।
आप बंदी बना देंगे, फिर वो झाड़ू करते हुए वीडियो निकालेंगी। अच्छा सर ये बताइए, सौ सीटों पर इनको फायदा पहुंचाएंगे आप?
हम
कितनी सीटों पर फायदा पहुंचाएंगे?
अरे ये इनको तो
जहां जहां आप लड़ेंगे सर इन्हीं को फायदा होगा ना, मुस्लिम वोट बटेगा।
कहाँ कहाँ हमसे कुछ फायदा नहीं हो रहा इनको।
बल्कि हम इनको नुकसान पहुंचा रहे हैं। बिहार में अगर सुनिए, बिहार में अगर आरजेडी के लोग हमारी बात मान लेते तो आज वो मुख्यमंत्री होते तेजस्वी।
कैसे?
नहीं माने हमारी बात को। हम, हम तो कई मरतबा प्रयास किए, कोशिश किए, मगर नहीं माने।
यहाँ अखिलेश जी बात कर रहे हैं, क्या बार बार कहा जा रहा है कि राजभर जी के जरिए, क्योंकि आपने पहले उनके साथ अलायंस किया था, राजभर जी के साथ आपको कोई पैगाम आया तो बता दीजिए सर।
नहीं नहीं नहीं, देखिए देखिए ना हमसे कोई को, कोई लव लेटर नहीं आया, कोई पैगाम नहीं आया, कोई कोई कुछ नहीं, मुझे बोले जा रहे हैं।
कोई लव लेटर नहीं है, इस लैला का कोई मजनू बनने को तैयार नहीं है।
नहीं नहीं नहीं, कोई मुझे इसकी कोई फिक्र नहीं है, मुझे इसकी कोई फिक्र नहीं है। ये उत्तर प्रदेश की जनता देख रही है और उत्तर प्रदेश जनता फैसला करेगी। हम ये बता रहे हैं कि आप यादव जो है नौ परसेंट हैं और दो दो मरतबा मुख्यमंत्री बन गए।
बार बार डरा रहे हैं सर, अब आप यादव के नाम पर डरा रहे हैं मुसलमानों को।
नहीं डरा नहीं रहे, नहीं डरा डरा नहीं रहे, हकीकत बयान कर रहे हैं। उन्नीस परसेंट को आप क्या करेंगे? हम क्या कोई बैंड बाजा की पार्टी है मुसलमान के हारमोनियम लेके वाह वाह करें और आपका तारीफ करें, थाली बजाएं और घर में बैठ जाएं?
सर, पर मुस्लिम वोटर, मुस्लिम वोटर देखेगा ना सर कि कौन मोदी योगी को हरा सकता है।
अरे आप सुनिए मैडम,
जब आप पिछली बार सैंतीस सीट पर लड़े, इस बार आप सौ पर लड़िएगा, जब आप, आप मुख्यमंत्री नहीं दे सकते तो आपको क्यों वोट देगा?
अच्छा ये, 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 ये एक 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 मिनट, ए, एक एक मिनट, दो हजार नहीं नहीं 2019 में हम तो हम नहीं लड़े, बीएसपी और सपा मिलकर लड़े, 75 परसेंट मुस्लिम वोट मिला और बीजेपी को 75 हिंदू वोट मिला, आपसे 15 सीट जीत पाए, हमारी वजह से हार गए क्या आप? अखिलेश यादव के परिवार के तीन तीन लोग हार गए, हमारी वजह से हार गए। इनमें इतनी अकल नहीं है कि हार रहे अपनी वजह से और जीतते हैं तो नेता की वजह से जीते, हारे तो मुस्लिम वोट नहीं दिया। हम मुसलमानों से कह रहे हैं कि भैया आप कब तक ये हार जीत में लगे रहेंगे, अपनी लीडरशिप को डेवलप करिए। आपका बार्गेनिंग पावर क्या है पॉलिटिक्स में? आपका कुछ है ही नहीं। आज उत्तर प्रदेश में मुस्लिम वोट की कोई अहमियत नहीं है, मैं बता रहा हूं आपको। वोट की अहमियत कब होगी? जब ये अपनी इंडिपेंडेंट पॉलिटिकल लीडरशिप को बनाएंगे। अरे डर डर कर डर, क्या डर डर के रहेंगे?
और आप मसीहा हैं उनके।
नहीं, मैं बिल्कुल मसीहा नहीं हूं, मैं बिल्कुल मसीहा नहीं हूं।
हाँ, तो बस आप ही कह रहे हैं ना इनका कोई लीडरशिप नहीं है, आप मसीहा आए हैं हैदराबाद से।
मैं मैं नहीं नहीं नहीं, वो तो मैं तो वही कह रहा हूं ना कि मैं वहां पर अपनी मकबूलियत में इजाफा करने नहीं आया हूं। मैं ये चाहता हूं कि जिस तरह हर समाज ने अपनी लीडरशिप बना ली, उस तरह मुस्लिम समाज अपनी लीडरशिप बनाए, पॉलिटिकल लीडरशिप बनाए।
हम्म, तो उन्नीस परसेंट पे आप कैसे जीत जाइएगा?
अरे छह नौ परसेंट नहीं नहीं नौ परसेंट यादव की लीडरशिप है, बाघेल की लीडरशिप है, कुर्मियों की लीडरशिप है, जाट की लीडरशिप है।
बाकी चाहिए ना,
अब तो अब तो कह रहे हैं कि डिप्टी सीएम अखिलेश जाट को बना देंगे। क्या बात है, उन्नीस परसेंट को नहीं बनाएंगे आप? यही तो हम कह रहे हैं ना।
तो किसी को तो साथ लेके जाना पड़ेगा ना। अब आपसे कोई साथ हाथ मिलाए तब ना।
अरे आ, अरे मैडम, बहुत से लोग हाथ मिलाएंगे, बहुत, अरे आप देखते जाइए।
कौन? कुछ हम लोगों को संकेत दीजिए किससे बातचीत हो रही है।
नहीं, जब हो जाएगा आपको बता देंगे, अभी आइए इतना जल्दी
तो सौ सीटों पर लड़ेंगे या पूरी सीटों पर?
नहीं।
क्योंकि देखिए, नहीं सर, एक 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 बहुत सीरियस क्वेश्चन है।
देखिए, हमने
अगर आपको योगी को चुनौती देनी है तो मुस्लिम मतदाता ये देखता है कि मैं ऐसे व्यक्ति को वोट दूं जो योगी का को हरा सके। जब आपकी सरकार नहीं बनते हुए देखेंगे तो आपकी लोकप्रियता में आके ताली खूब बजाएंगे, आप अच्छे अच्छे भाषण देते हैं बैरिस्टर साहब, खूब ताली बजाएंगे, वोट देते समय सोचेंगे अखिलेश को दे दूं।
मैडम मैडम सुनिए, मैं नहीं तो आ, आप ये समझ रहे हैं कि जो हिंदू भाई हमारा है, जो यादव है, जो वो नहीं हराएगा योगी को, हम ही हराएंगे। हम ठेका लेकर रखे क्या? बताइए, वो लोग क्या करेंगे? वो लोग इंतजार करेंगे कब तक हमको ले जाकर सामने पेश करके आप दिखाएंगे, डराएंगे?
आपने ध्रुवीकरण का काम ओवैसी जी को आउटसोर्स कर दिया है।
देखिए, ओवैसी जी जो काम कर रहे हैं ये तो वो लोग बहुत पहले कर चुके हैं। अभी आपने जो बोला ना लैला मजनू, मैं उसी से बात शुरू करता हूँ। हकीकत क्या है कि यहाँ कई मजनू खड़े हो गए हैं। एक है मजनू वो जो मतलब मुस्लिमों की स्थिति लैला की तरह हो गई है। एक मजनू है समाजवादी पार्टी जो क्या कहती है, अरे मेरा कारनामा तो देख, मैंने गोली चलवाई थी। दूसरी कांग्रेस पार्टी वो क्या कहती है, अरे मैं तेरा आशिक पुराना वो तो देख। और अब एक ये आ गए कहते मेरा खानदानी घराना तो देख। तो समस्या तो ये है कि इन लोगों में आपस में एक कंपटीशन चल रहा है। हम तो कुछ भी नहीं कह रहे हैं, हम तो विकास की बात करते हैं। और आप मोहतरमे मजलिस मुहाफिज इत्तिहादुल मुसलमीन आकर कहते हैं कि साहब सब बिरादरियों का नेता है तो मुस्लिमों का क्यों नहीं होना चाहिए। ये एग्जैक्टली वही है जो सौ साल पहले हुआ था। 1920 में जिन्ना ने यही कहा था कि भाई क्यों तिलक, गोखले, गांधी, नेहरू की कांग्रेस के साथ रहोगे, अब अपने साथ आ जाओ। वो आज कह रहे हैं क्यों मुलायम, मायावती, कांग्रेस, राहुल इनके साथ रहोगे, अपने साथ आ जाओ। तो ये तो आपस में कंपटीशन है, इसका हमसे कोई लेना देना नहीं।
जिन्ना परस्त हैं आप, मुसलमानों की पॉलिटिक्स करते हैं, आप बीजेपी की बी टीम हैं, योगी जी कहते हैं आप समाजवादी पार्टी के एजेंट हैं। जवाब दीजिए सर।
मैं आज सुबह में देखा कि सुप्रीम कोर्ट में यूपी सरकार ने कहा कि उत्तर प्रदेश में जो गंदी हवा आ रही है उसकी वजह पाकिस्तान है। तो अब क्या बोल सकते हैं? वो सरकार ये कह रही है कि पाकिस्तान से पोल्यूशन हो रहा है तो सीजीआई ने ऑब्जर्व किया कि क्या मैं यहाँ बैठकर पाकिस्तान के इंडस्ट्रीज को बैन करूं। तो ये हम अकेले नहीं है, सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच चुकी हैं कि पाकिस्तान से पोल्यूशन हो रहा है यूपी में, ये आपके यूपी सरकार ने कहा। तो हर चीज़ में जिन्ना नज़र आता है। जिन्ना की ज़रूरत नहीं है, गन्ने की कीमत की ज़रूरत है, जो उस पर बात नहीं करते। अब रहा सवाल कि हमने तो कभी जिन्ना का नाम लिया ही भी नहीं, ना हम ख्वाब में भी सोचते। अगर आप रिकॉर्ड निकाल कर देखेंगे तो जितना नाम जिन्ना का समाजवादी और बीजेपी ने लिया, हम तो नहीं लिए। मगर ये जिन्ना की बात क्यों करते हमको समझ में नहीं आता।
नहीं, अखिलेश यादव ने छेड़ा इस बार।
मैं बिल्कुल सही कह रहा हूँ।
नहीं तो, तो वो मुस्लिम्स के एक कॉन्फ्रेंस में थे, ये समझते हैं ना वो कि जिन्ना का नाम लेंगे तो वो हमारी तरफ आएंगे।
ना ना ना, नहीं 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 नहीं, वो उनकी अगर ऐसा उन्होंने सोचकर बोला तो बिल्कुल गलत है।
क्यों पाकिस्तान परस्त समझते हैं, जिन्ना परस्त समझते, समझते हैं नेताओं?
मुसलमान को, भारत के मुसलमान को जिन्ना से क्या करना है?
हमने तो रिजेक्ट किया, हम तो इंडियन बाय बर्थ भी हैं और बाय चॉइस भी हैं, तो जिन्ना से हमको क्या करना है?
हम्म।
जिन्ना को जो मानने वाले थे वो चले गए पाकिस्तान को, जो भारत की खूबसूरती को मानते थे, डाइवर्सिटी को मानते थे, प्लुरलिज्म को मानते थे। और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने जो दिल्ली के जामा मस्जिद की सीढ़ियों पर खड़े होकर मुसलमानों से कहा था कि तुम हिजरत के मुक़द्दस नाम पर फ़रार की ज़िंदगी मत गुजारो और तुम्हारी आवाज़ के बगैर इस मुल्क में फैसले अधूरे रहेंगे। उन तारीख़ी जुमले थे उनके जो सरकार की तरफ से उन्होंने कहा था। तो हमने
आप बस उन्नीस फीसदी पे ही सेंटर्ड रहेंगे। ये अगर कहें हिंदुओं की बात तो गलत है, आप उन्नीस फीसदी और उनका कोई नेता है नहीं है, मैं ही नेता हूं बोले तो ठीक बात है।
नहीं नहीं नहीं, देखिए ऐसा है ना कि सबसे बड़ा बेहतरीन काम जो बाबा ने किया उत्तर प्रदेश में वो ये किया कि बाबा मुख्यमंत्री है ना वो, तो बाबा ने ये काम किया कि मोदी अमित शाह ने सबको हिंदू बना दिया था, तो बाबा ने साढ़े चार साल में ठाकुरवाद ठाकुरवाद इतना किया कि अब उनका डिप्टी चीफ मिनिस्टर बोलता है कि मैं मौर्य हूँ, एक डिप्टी चीफ चीफ मिनिस्टर कहता है मैं ब्राह्मण हूँ, और मोदी जी बाघेल को मिनिस्टर बनाते हैं, अनुप्रिया को कुर्मी का बनाते हैं, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है।
बाबा कौन? हम्म।
ये बात बिल्कुल सच है कि रियलिटी है उत्तर प्रदेश हो या भारत की पॉलिटिक्स की।
पर फर्क क्या है? मैं आ रही हूँ सर आपके पास, फर्क क्या है? ये भी कोई भ्रम नहीं देना चाहते, ये भी किसी मुस्लिम को वहां पर ना टिकट देते हैं ना मंत्री बनाते हैं।
हम तो देते हैं,
मोहसिन रजा को लेकिन बना दिया है इन्होंने।
हाँ बना है ना वो।
पर, पर आप तो, आप, आप तो सिंगुलर पॉलिटिक्स करते हैं, आप तो कहते हैं उन्नीस फीसदी का ही मुझे रिप्रेजेंटेशन करना है।
नहीं नहीं नहीं, नहीं इसीलिए हम आ, ये कह रहे हैं कि जो कमज़ोर है उससे इंसाफ होना ना, ताकतवर से इंसाफ की बात नहीं करेंगे आप, जो कमज़ोर है उसको उठाना पड़ेगा। और हकीकत है उत्तर प्रदेश में अगर आप सोशल एजुकेशनल इकोनॉमिक इंडिकेटर्स देखेंगे तो सबसे कम उत्तर प्रदेश के मुसलमानों के हैं। बिल्कुल सच है, ये तो गवर्नमेंट का डेटा कह रहा है, मैं नहीं कह रहा हूँ।
यूपी में ठाकुरवाद का वो चना फेंक रहे हैं कि आप लोग ठाकुरवाद की वजह से
आ, दोनों बातों का जवाब देता हूं। देखिए, जिन्ना का नाम हमने नहीं लिया था, अखिलेश जी ने लिया था। अयोध्या राइजिंग किताब सलमान खुर्शीद जी ने लिखी, हमने नहीं लिखी।
लपका किसने, लपका किसने जिन्ना को?
नहीं नहीं, लपका अब लीजिए, आप ये बात कहेंगे, लपकने की बात नहीं, उछाला किसने पहले ये तो बताइए ना। अब दूसरी बात मैं बताता हूं। इसके अलावा हिंदुत्व में भाषण राहुल गांधी ने दिया, हमने नहीं दिया, और इन्होंने सही कहा, ये नहीं बोलते हैं। कारण क्या है ना, ये तो साक्षात मूर्तिमान स्वरूप है ना, तो इन्हें बोलने की जरूरत नहीं है, ये तो करके दिखाते हैं। इसलिए मैं तो कहूंगा कि समाजवादी पार्टी इनकी भी टीम है, क्योंकि जो ये चाहते हैं, जो इनके दिल में है, वो लोग सिर्फ बोल के रह जाते हैं। हाँ, अब ये बात इन्होंने, इन्होंने जात की बात कही तो मैं ये भी कहना चाहता हूं, जात नहीं नहीं, ये, ये तो मूर्तिमान स्वरूप है साक्षात, इसमें कोई उन्नीस बीस ही नहीं है।
कैसे इनके, इनके दिल में जिन्ना? सर एक सेकंड, एक सेकंड, इनके दिल में जिन्ना है?
अब दूसरी बात मैं कहता हूं, आपने जात की बात कही, देखिए यही मैं कहना चाहूंगा, एक बहुत अजीब बात है, जब हिंदू समाज की बात आए तो ब्राह्मण, ठाकुर, दलित, यादव, जाट, कुर्मी सब हो जाते हैं। भाई वहां क्यों नहीं होता? आप कभी बताइए कि ये शिया, ये सुन्नी, ये देवबंदी, ये बरेलवी, ये अहले हदीस और ये तुर्क, ये बहना, ये गद्दी, ये घोसी, ये पसमंदा, ये तो नहीं होता है। यही तरीका है कि एक में तो जात दिखाते रहो और बाकी में, जबकि मैं एक और बात कहूंगा पूरे अदब के साथ, विद्वान आदमी है ये, एक मुसलमानों का फिरका बताएं जिसने दूसरे के खिलाफ फतवा ना जारी कर रखा हो कि एंटी इस्लामिक है। और दुनिया भर में, भारत में ही नहीं, दुनिया भर में लड़ाई एक दूसरे के खिलाफ ना लड़ रहे हो, मगर यहां पर सब मुत्तहिद हो जाते हैं और हम लोग भी इसमें आ जाते हैं। हाँ साहब सब एक है। जैसे मैं तो लखनऊ के रहने वाला हूं साहब, बचपन में मैंने हिंदू मुस्लिम दंगे नहीं देखे, शिया सुन्नी दंगे देखे थे, मगर ये चीज कहीं सामने नहीं आती है। इसलिए ये भी एक षड्यंत्र है कि हिंदू समाज को वर्ग, जाति और उसमें विभाजित करके रखिए, और अगर आप जातियों में विभाजित करें तो वो सोशल, वो सोशली एक बड़ा अच्छा काम है।
प्रधानमंत्री का एक डायलॉग आपको याद दिलाऊं, अभी जो नया मंत्रिमंडल विस्तार हुआ, प्रधानमंत्री ने खुद कहा कि हमने दलितों को जगह दी है, देखिए उनका सम्मान हम पार्लियामेंट में कर रहे थे, विपक्ष को स्वीकार नहीं है।
और जैसे ही ना ना नहीं, मैं ये कह रहा हूं, मैं इसी बिंदु पे आ रहा हूं, अरे भाई मैं उसी पे आ रहा हूं, उसी पे आ रहा हूं, अरे मैं उसी पे आ रहा हूं, नहीं नहीं मैं उसी पे आ रहा हूं, मगर मगर जब आप सारी जातियों को साथ में लेके एक यूनिट, एक छत्र के नीचे आ जाए, वो वो सांप्रदायिकता है।
अब तो आपने भी वही दाना डालना शुरू कर दिया है सर। अजय मिश्रा टेनी आपके इतनी बड़ी मजबूरी क्यों बन गए हैं सर, बताइए? ब्राह्मण मंत्री बनाया, यही मजबूरी है ना। अब उनको हटाने में डर रहे हैं कि इकलौता बनाया था। क्यों पंडित जी सही नहीं बोल रहे?
नहीं नहीं देखिए, जहां तक वो विषय कोर्ट में विचाराधीन है तो वो तकनीकी आधार के ऊपर तय होगा, जो भी तय होगा उसके ऊपर हम लोग बात करेंगे। और जहां तक हम लोगों की जात की बात करते हैं तो मैं तो ये कहना चाहूंगा, ये एम वाई कॉम्बिनेशन क्या था ये बताइए। चार जातियों को जूते मारने वाली किसकी वो थी? बिहार में भूरा बाल निकाल रहा हूं, भूरा बाल, चार जातियों का नाम अजगर, चार जातियां खा जाएंगी, खाम के एच ए एम, ये सब जुमले किसके हैं? ये आज से तीस चालीस साल पहले से चला आ रहा है। जातियों में विभाजित करो और उसके बाद अपना उल्लू सीधा करो।
आप हिंदुओं को जातियों में बांटकर फायदा लेना चाहते हैं और मुस्लिम के जातियों की बात नहीं करते।
पहले तो मैं सुधांशु साहब से एक गुजारिश करूंगा कि आप अखिलेश यादव, राहुल गांधी एक जगह बैठ जाइए। अगर आप बोले तो इस होटल में रूम बुक करा देता हूँ, डिसाइड कर लीजिए कि मैं क्या हूँ, आप डिसाइड कर लीजिए। उसके बाद आप, आप तमाम मिलकर एक साइन करके बोलिए ये हम सर्टिफाई कर रहे हैं, ये सर्टिफिकेट मैं अपने घर में नहीं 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 हम, हम कर देंगे ना, हमारे लिए बोल रहे हैं।
पता है उस कमरे में कौन सी कयामत आएगी, ये सब एक साथ बैठेंगे तो।
चलिए, अच्छा दूसरी बात ये है कि आपने मुसलमानों के बारे में सब सही कहा कि इसमें ज़ातें हैं, कास्ट मैं भी मानता हूँ, मगर ये बताइए कि अगर वो कास्ट को आप ले लेंगे तो उसका पॉलिटिकल एम्पावरमेंट क्या है? क्या कोई उसका नेता है? भाई ब्राह्मण समाज का आपने अभी एग्जाम्पल दिया, आपके यूनियन मिनिस्टर हैं, गाड़ी उनकी, बेटा उनका, चार को मारता है, मर मंत्री है, क्यों नहीं हटा रहे? क्योंकि उनके वोट चाहिए। आपने खुद कैबिनेट एक्सपेंशन में किया, प्राइम, प्राइम मिनिस्टर ने खड़े होकर पार्लियामेंट में कहा कि हमने ओबीसी समाज के लोगों को मिनिस्टर बनाया, प्राइम मिनिस्टर खुद करते हैं। तो हम तो वही कह रहे हैं ना कि पॉलिटिकल एम्पावरमेंट मुसलमानों का होना चाहिए। और ये रियलिटी है, मुसलमानों में डाइवर्सिटी है, मुसलमानों में अंसारी है, मुसलमानों में कुरैशी है, मुसलमानों में मुस्लिम गुज्जर भी है, सैफी भी है, बहुत से सैयद हैं, पठान हैं, बहुत सी बरादरियां हैं, मगर एक चीज़ जो उनमें नहीं है वो पॉलिटिकल एम्पावरमेंट नहीं है। और इसी वजह से हम पीछे हो रहे हैं। आपने सही कहा, M Y combination, M Y combination में खाली वाई को फायदा हुआ, और आपके पास, आप तो साढ़े चार साल में मुख्यमंत्री ने सिर्फ ठाकुरवाद किया, इसीलिए बीजेपी परेशान है, दर्द सर का शिकार बीजेपी है कि अब कैसे करें कि हम कैसे ठाकुरवाद के टैग को निकालें। और आपने भी ऐसा जुमला बोल दिया, वो बेचारे नोटिस ही नहीं किया आपने, पंडित जी कह दिया उनको।
पर यह बताइए कि आपका खेल भी तो समझ में आ रहा है सर, मुस्लिम दलित कॉम्बिनेशन आप चाहते हैं, अंबेडकर की पार्टी से वहां पर महाराष्ट्र में आपने।